Hello and good evening everyone. आज की क्लास में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे Sociology की one shot प्रिपरेशन, जहाँ पर हम पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो यहाँ पर आप लोगों के साथ में स्टार्ट करेंगे। अभी जो है वो बच्चों मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि क्या मेरी आवाज़ आप लोगों तक क्लियर आ रही है, क्या आप और क्या मेरी वीडियो जो है वो यहाँ पर क्लियर आ रही है। Please confirm me in the comment section. Yes, loud and clear, right, ठीक है। तो आज हम यहाँ पर कोशिश यही करेंगे बच्चों कि हम कमेंट सेक्शन में बातें कम करें, कमेंट सेक्शन में बातें थोड़े कम करें और क्लास के डिस्कशन पर फोकस ज़्यादा करें। बच्चे यहाँ पर हमें आपस में बातें नहीं करनी है, हमें क्लास के डिस्कशन पे ज़्यादा ध्यान रखना है, राइट। चलो, तो जो सबसे पहला चैप्टर है हमारा जो एग्जाम में पूछा आएगा वो है यहाँ पर, सेकंड बुक भी हम पढ़ाएंगे, पहली बुक भी पढ़ाएंगे, सेकंड बुक भी पढ़ाएंगे, राइट। तो जो हमारा पहला चैप्टर है वो है जो हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, वो है the demographic structure of Indian society, right. So सबसे पहले आपको समझना है कि ये डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर जो है वो है क्या। जब भी मैं बात कर रहा हूं डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर, डेमोग्राफिक या डेमोग्राफी जो होती है ना बच्चों, वो होती है स्टडी ऑफ पॉपुलेशन। जो डेमोग्राफी है that is the study of population. तो एक तरीके से मैं ये देख रहा हूं कि कौन जो हमारी पॉपुलेशन है, जो हमारी पॉपुलेशन है ना, वो जो पॉपुलेशन है वो कौन से सेक्टर में काम कर रही है, उसकी कितनी एज है, कितनी हमारी पॉपुलेशन जो ओवरऑल पॉपुलेशन है उसके कितने लोग कित, कितनी एज में हैं, कितने उसमें मेल हैं, कितने उसमें फीमेल हैं, कितने लोग एग्रीकल्चर में हैं, कितने लोग इंडस्ट्रीज में हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर डेमोग्राफी में होता है। आज हम पूरी ही बेटा Sociology ख़त्म करेंगे यहाँ पे, तो आप सेशन के साथ में जुड़े रहिए। पूरी की पूरी Sociology पहले हम बुक वन ख़त्म करेंगे, फिर हम बुक टू ख़त्म करेंगे, और जो सेशन है हमारा वो दस साढ़े दस बजे तक जो है वो चलेगा, राइट, ग्यारह बजे तक भी चल सकता है। तो मेरे साथ जुड़े रहें आज।
राइट। सो डेमोग्राफी क्या है बच्चों? एक सिस्टमैटिक स्टडी है of the population and it is of Greek origin and it is compare to two word. तो आपको यहां पर समझना क्या है कि दो तरीके की डेमोग्राफी यहां पर है। अब मैं जो भी चीज आपको बता रहा हूं ना बच्चों, वो बिल्कुल कट टू कट बता रहा हूं। मैं वही चीज उठाऊंगा जो एग्जाम में है, एग्जाम में जो है वो पूछने के चांसेस रहेंगे, राइट। मैं वो चीजें नहीं पढ़ाऊंगा जो आपको एग्जाम में नहीं आएंगे। तो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है डिफरेंस बिटवीन फॉर्मल डेमोग्राफी और जो कि एक क्वांटिटेटिव, लार्जली क्वांटिटेटिव फील्ड है, और यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि एक है यहाँ पर हमारी जो जो Sociology से रिलेटेड डेमोग्राफी है। एक तो हमारी डेमोग्राफी कौन सी है बच्चों? एक डेमोग्राफी है हमारी यहाँ पर फॉर्मल डेमोग्राफी। इसमें आपको क्या नज़र आता है? इसमें हमें नज़र आता है हम यहाँ पर डेटा के साथ में ज़्यादा डील करते हैं, सिर्फ डेटा और ज़्यादा डील करते हैं। और एक होती है हमारी सोशल डेमोग्राफी। सोशल डेमोग्राफी में हम क्या देखते हैं कि किस तरीके से डेटा जो है वो यहाँ पर हमारी कंट्री के लिए इंप्लाई करता है। फॉर्मल डेमोग्राफी जो है वो कमेंट नहीं करेगा। अब अगर मैं यहाँ पर आप लोगों से बोलूं, यहाँ पर आप लोगों से बोलूं, अगर हमारी कंट्री में डिपेंडेंसी रेशो जो है वो बहुत ज़्यादा है, उससे क्या होगा? डिपेंडेंसी रेशो जो होता है ना, अगर डिपेंडेंसी रेशो हमारी कंट्री में ज़्यादा है तो इसका मतलब हमारी कंट्री की जो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी वो कम होने वाली है। उसका रीज़न क्या है? रीज़न ये है बच्चों कि यहाँ पर डिपेंडेंसी का मतलब जो है कि जो 15 साल से छोटे हैं या जो 60 साल से बड़े हैं, ये लोग जो हैं वो डिपेंडेंट्स होते हैं। ये लोग डिपेंडेंट्स होते हैं किन के ऊपर? वर्किंग एज पीपल के ऊपर। जो लोग 15 से 60 के बीच में हैं, ये वर्किंग एज होती है हमारी। अब अगर हमारी कंट्री में ऐसे लोग ज़्यादा हैं जो 15 साल से जिनकी उम्र कम है और 60 साल से साल ऊपर है, 60 साल से उनकी उम्र ऊपर है, तो ये लोग अगर ज़्यादा हैं हमारे देश में तो हमारे देश की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो यहाँ पर कम होने वाली है। यहाँ पर जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ है वो कम होने वाली है। तो ये जो है वो सोशल डेमोग्राफी का काम है। लेकिन अगर हम फॉर्मल डेमोग्राफी के बारे में बात करें तो फॉर्मल डेमोग्राफी जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पर डेटा बताएगी। यही चीज़ जो है वो आपको यहाँ पर समझनी है। तो हमारी गवर्नमेंट जो है वो बार बार डेटा जो है वो बार बार यूं लेकर, इसलिए ही डेटा लेकर वो बार बार आती है क्योंकि जिससे कि वो पॉलिसी बना सके, राइट। अब यहां पर आपको, हाँ, that is also a cause of worry, ये बिल्कुल सही बोला यहां पर कमल गुलाटी ने। सो, यही चीजें जो हैं वो यहां पर हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अगर मुझे पता है कि मेरी कंट्री में किस सेक्शन में कितने ज्यादा लोग हैं, किस सेक्शन में ज़्यादा लोग हैं, जैसे अगर मुझे पता है बूढ़े ज़्यादा हैं या बच्चे ज़्यादा हैं या यंग लोग ज़्यादा हैं, तो मैं उसी हिसाब से पॉलिसी बनाऊंगा। So data is very important, that is why census करवाया जाता है, that is why census करवाया जाता है। हाँ, अब आप लोग अभी भी डिपेंडेंट हो, जैसे रूबी बता रही हैं, आप अभी भी डिपेंडेंट हो। रीजन बीन क्योंकि बेटा आप अभी यहां पर आप ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन कर रहे हो, राइट, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन कर रहे हो। अगर हम यहाँ पर बात करें कि पेपर में क्या पूछा जा सकता है, पेपर में यह पूछा जा सकता है कि अमेरिका, ये पूरे वर्ल्ड में ऐसी कौन सी पहली कंट्री है जिसने सेंसस की शुरुआत करी थी। तो American census of 1790 was probably the first modern census. तो आपसे पूछेंगे कि फर्स्ट मॉडर्न सेंसस कौन लेकर आया था, तो अमेरिका लेकर आया था। फिर वो आपसे इंडिया के बारे में क्या पूछेंगे, इंडिया के बारे में बच्चों आपसे ये पूछेंगे कि censuses began to be conducted by the British Indian government between 1862 to 72। सबसे पहली बार इंडिया में सेंसस कब आया, ये हमारे लिए डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये ध्यान रखना, हमारे लिए ये डेटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इंडिया में सेंसस एक रेगुलर एक्सरसाइज कब से बनी, 1881 से। ये इतना इंपॉर्टेंट डेटा है कि ये पूछेंगे ही पूछेंगे। 20 मार्क के क्वेश्चन हमारे जो हैं, 20 मार्क के क्वेश्चन जो हैं वो हमारे यहां पर आएंगे एमसीक्यूज के। तो कल हमारी एमसीक्यू की क्लास भी होगी बच्चों, लेकिन एमसीक्यू आप तब सॉल्व कर पाओगे ना जब आपने कुछ पढ़ा होगा। तो इसलिए आज की क्लास को पूरा देखना बहुत जरूरी है, आज की क्लास को पूरा देखना बहुत जरूरी है, अदरवाइज कल एमसीक्यू की क्लास में मजा नहीं आएगा, राइट। सीयूईटी के लिए 1818 में, हाँ इंडिया में हुआ था, ब्रिटिश, हाँ ब्रिटिश ने इंडिया में करवाया था, राइट, ब्रिटिश ने इंडिया में बताया था, राइट। अच्छा ये नहीं नहीं ये सेवन ही है एक्चुअली बच्चों। क्या होता है, सेंसस जो है ना दस साल की फिगर में ली जाता है। सेंसस जो है, साइमन जो आप बात कर रहे हो, सेंसस जनरली जो है वो दस साल का ही लिया जाता है, बट ये एक एक्सेप्शन है, ये एक एक्सेप्शन है कि यहाँ पर पाँच साल का था। जैसे 2011 से 2022 तक का सेंसस जो है, 2011 से लेकर 2021 तक का सेंसस 22 में आना था, पर वो आया नहीं अभी तक, राइट। तो I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को समझ आ गया होगा। और इंडिया की जो सेंसस एक्सरसाइज है बच्चों, वो लार्जेस्ट एक्सरसाइज है पूरे वर्ल्ड के अंदर, पूरी लार्जेस्ट एक्सरसाइज है पूरे वर्ल्ड के अंदर। अब यहां पर, यहां पर आपको समझना क्या है कि जब हम यहां पर डेमोग्राफी पढ़ रहे हैं या बाकी चीजें पढ़ रहे हैं, इमाइल दरखाइम जो हैं वो उस समय पर आते हैं Sociology को एक सब्जेक्ट बनाने की जब वो कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पर उन्होंने एक स्टडी करी, स्टडी करी उन्होंने यूरोपियन नेशंस में जाकर उनके डेटा लिए और डेटा जाकर उन्होंने ये बताया कि एक इंडिविजुअल जो है, एक इंडिविजुअल जो है वो अपनी लाइफ में सुसाइड तब करता है जब उसके ऊपर सोशल प्रेशर यानी कि सामाजिक दबाव जो है वो बढ़ जाता है। और इन्होंने ये साइंटिफिकली प्रूव करा है डेटा के साथ में, इन्होंने ये साइंटिफिकली प्रूव करा है डेटा के साथ में। पहले हमें ऐसा लगता था कि एक इंडिविजुअल जो है वो सुसाइड इसलिए करता है क्योंकि वो पागल है, यानी कि वो मानसिक प्रॉब्लम है उसके अंदर। लेकिन इमाइल दुर्खाइम ने बोला कि ये मानसिक दबाव जो है ना, ये सामाजिक दबाव की वजह से आ रहा है। तो मतलब जो एक इंडिविजुअल सुसाइड कर रहा है वो इसलिए कर पा रहा है क्योंकि वो सोसाइटी की नज़रों में गिर चुका है। एक इंडिविजुअल जब अपनी इज्जत खो देता है सोसाइटी और समाज के अंदर, तो उसको लगता है कि मुझे समाज में अब रहना ही नहीं है, तभी जो है वो अपनी जान जो है वो ले लेता है। राइट, I believe मेरा पॉइंट जो है वो बच्चों आप लोगों को समझ आ रहा है। जितने भी बच्चे यहाँ पर लाइव हैं, यहाँ पर सारे के सारे बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि क्या आप लोगों को ये बात समझ आ रही है बच्चों या नहीं आ रही है। जितने भी बच्चे लाइव हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि क्या आपको ये बात समझ आ रही है या नहीं आ रही है। यस बच्चों, और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को यहाँ पर सेशन को लाइक करना है, सेशन को शेयर करना है, राइट। ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को शेयर करना है। ओके, आगे चलते हैं। आगे हमें क्या, ये हमने पढ़ लिया सोशल डेमोग्राफी और फॉर्मल डेमोग्राफी, इसके बारे में जो है वो बच्चों यहाँ पर ज़रूर आएगा, मैंने आपको पहले ही बता दिया। सोशल डेमोग्राफी और फॉर्मल डेमोग्राफी के बीच में क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर आएगा ही आएगा, मैं आपको पहले ही लिख के दे रहा हूँ, राइट। और क्या है, अब है यहाँ पर कुछ डेमोग्राफी यानी कि थ्योरीज हैं, कॉन्सेप्ट्स हैं। एक मैल्थुसियन की थ्योरी है। आपको यहाँ पर बच्चों समझना ये है, एक यहाँ पर थॉमस मैल्थूस करके आ, यहाँ पर थिंकर थे। अब आप लोगों को ये भी पता है, आप लोगों को ये भी पता है कि हमारे यहाँ पर कोविड नाइन्टीन आया, पूरे वर्ल्ड में आया, सिर्फ इंडिया में तो आया नहीं, पूरे पूरे वर्ल्ड में कोविड नाइन्टीन आया और उसने कोविड नाइन्टीन ने बहुत जानें ली। आज भी कोविड नाइन्टीन चल रहा है। आपको समझना क्या है बच्चों की जो थॉमस मैल्थुसियन की थ्योरी थी 1798 में, मतलब जब 1798 में थॉमस मैल्थुसियन ने जो चीज़ बोली थी वो कहीं ना कहीं पर कोविड नाइन्टीन के कोविड नाइन्टीन आने के बाद जो है वो ट्रू हो गई। अब आप मैं बताता हूं आपको कि क्या हुआ।
थॉमस मैल्थुस ने एक चीज बोली थी और थॉमस मैल्थुस ने यहां पर यह बोला था कि जो हमारी पॉपुलेशन है बच्चों, जो हमारी पॉपुलेशन है वो बढ़ती है जियोमेट्रिक मैनर में। जियोमेट्रिक का मतलब है दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस, चौंसठ और चौंसठ के बाद होगा यहां पर हमारा एक सौ अट्ठाईस, दुगनी होती जा रही है। Two, four, eight, sixteen, thirty two, sixty four, one thirty two, two sixty four, ऐसे कर करके हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है। लेकिन हमारा जो फूड ग्रेन प्रोडक्शन है, जो खाने का सामान है, वो अरिथमेटिक वे में बढ़ रहा है। जो हमारा पॉपुलेशन है वो बढ़ रहा है ज्योमेट्रिक मैनर में, और जो हमारा फूड ग्रेन प्रोडक्शन है वो बढ़ रहा है अरिथमेटिक मैनर में। One, two, three, four, five, six, seven, यानी कि एक टाइम के बाद ऐसा होगा कि हमारी पॉपुलेशन तो इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी, लेकिन हमारी जो फूड ग्रेन प्रोडक्शन है वो इतनी स्लो बढ़ेगी, इतनी स्लो बढ़ेगी कि जो ये वाली पॉपुलेशन है ये हो जाएगी स्टार्व, ये हो जाएगी स्टार्व। इसका मतलब यहां पर बच्चों ये है कि कुछ सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन जो है वो यहां पर भूखी मरेगी। ये थॉमस मैल्थूस ने कहा। थॉमस मैल्थूस ने बच्चों साथ में ये भी कहा, थॉमस मैल्थूस ने बच्चों साथ में ये भी कहा कि नेचर के अपने कुछ नेगेटिव चेक हैं इसको ठीक करने के लिए। अगर हमारी कंट्री में पॉपुलेशन, हमारे वर्ल्ड में पॉपुलेशन ज़्यादा बढ़ जाती है, हमारे यहाँ पर वर्ल्ड में अगर पॉपुलेशन ज़्यादा बढ़ जाती है तो नेचर उसको खुद रीबैलेंस कर देगी। कोई कोई सैलाब आ गया, कोई आ, कोई यहाँ पर तूफान आ गया, सुनामी आ गई, Covid nineteen, natural disaster, biological disaster अगर आ जाता है तो वो एक नेचर का तरीका है हमारी पॉपुलेशन को रीबैलेंस करने का। ये थॉमस मैल्थूस ने 1798 में कहा था। तो उन्होंने बोला कि ह्यूमैनिटी को खुद ही प्रिवेंटिव चेक लेने चाहिए। अगर ह्यूमैनिटी प्रिवेंटिव चेक नहीं लेती है तो यहां पर नेचर खुद चेक करेगी चीजों को, राइट। नेचर जो है वो खुद यहां पर चेक करेगी। यही चीज जो है वो बच्चों आपको यहां पर समझनी है। दो, यहां पर थॉमस मैल्थूस को बहुत बार क्रिटिसाइज करा गया क्योंकि ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से बच्चों, ग्रीन रेवोल्यूशन की ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से हमें क्या नजर आया कि प्रोडक्शन बहुत तेजी से बढ़ा। यस, यहां पर एक बच्चा है कशनी, हाँ, पॉपुलेशन ग्रोथ ही हुई है, बट ओवरऑल आप चेक करो, आप इंडिया को मत देखो, आप इंडिया को मत देखो, इंडिया में फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा हाई है, लेकिन आप यूरोपियन कंट्रीज में देखो, आप यूरोपियन कंट्रीज में देखो, यूरोपियन यूरोपियन कंट्रीज में आपको नजर आएगा कि पॉपुलेशन का लेवल जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन हुआ है। और बच्चों ये थ्योरी है, लॉ नहीं है, ये एक थ्योरी है, लॉ नहीं है। लॉ हमेशा सही होता है। ये थॉमस मैल्थुसियन की थ्योरी थी कि ऐसा ऐसा होगा, ऐसा पक्का होगा, उसने थोड़ी बोला था। मैं तो बस आपको थ्योरी बता रहा हूं कि थॉमस मैल्थुसियन की थ्योरी ये है, राइट। आपको बस बच्चों थ्योरी को पढ़ना है, थ्योरी को, है ना। अब यहां पर उन्होंने ये भी बोला कि ह्यूमन को प्रिवेंटिव चेक्स खुद लेने चाहिए। प्रिवेंटिव चेक्स क्या लेने चाहिए? प्रिवेंटिव चेक्स लेने चाहिए जैसे कि आ, शादी मत करो, पोस्टपोनिंग मैरिज, पोस्टपोनिंग मैरिज और प्रैक्टिसिंग सेक्सुअल एब्स्टिनेंस और सेलिबेसी, जिसे हम इंडिया में बोलते हैं ब्रह्मचरिता, राइट। इंडिया में हम इसे बोलते हैं ब्रह्मचरिता। और यहां पर हमें क्या देखने को मिलता है बच्चों, यहां पर हमें क्या देखने को मिलता है, या तो हम शादी लेट करें। Malthus believed therefore that positive checks to population growth in the form of famine and diseases were inevitable because they were nature's way of dealing with imbalance. ये नेचर का वे है टू डील करना, राइट। एनीवे, मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ, बहुत से बच्चे जो हैं वो यहाँ पर पूछ रहे हैं कि सी यू ई टी की प्रिपरेशन के लिए कब बैच जो है वो स्टार्ट होगा। जैसे ही आपके बोर्ड्स के एग्जाम खत्म हो रहे हैं फोर फाइव अप्रैल में, यहाँ पर सी यू ई टी का बैच जो है वो तभी स्टार्ट होगा। और जो सी यू ई टी का बैच आपका बच्चों स्टार्ट हो रहा है उसमें आपको सारी की सारे सब्जेक्ट्स की प्रिपरेशन जो है वो डोमेन वाइज करवाई जाएगी, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैथ्स हो, Sociology हो, या लीगल स्टडीज़ हो, या बिजनेस स्टडीज़ हो, या अकाउंटेंसी हो, या आपका यहाँ पर बायोलॉजी हो, जो भी आपके यहाँ पर डोमेन्स हैं। और आपको यहाँ पर बच्चों की हिस्ट्री भी है। और आपको बच्चों यहाँ पर समझना क्या है कि इस समय पर जो डिस्काउंट है हमारे सी यू ई टी के बैच के ऊपर वो बहुत ज़्यादा हाई कर रखा है। मतलब जो अगर आप यहाँ पर एक कोड लगाते हो Y seven seventy, Y seven seventy अगर आप कोड लगाते हो तो you will get around twenty percent discount. Twenty percent के आसपास जो है वो डिस्काउंट आपको दिया जाएगा अगर आप ये कोड को यूज करते हो वाई सेवन सेवेंटी। तो उससे ये होगा कि जो बैच आपका फोर थाउजेंड का है वो अराउंड टू थाउजेंड के आसपास का जो है वो आपको यहाँ पर पड़ेगा। एनीवे, अब हम आगे यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं। हमने थॉमस मैल्थुसियन की थ्योरी यहाँ पर डिस्कस कर ली है। एक दूसरी स्टोरी है, दूसरी थ्योरी है थ्योरी ऑफ डेमोग्राफिक ट्रांजिशन।
हाँ, ये सीयूईटी के लिए ही बताया है साहिल मैंने आपको, राइट, ये सीयूईटी के लिए ही मैंने आपको बताया है। यह साइकोलॉजी की भी होगी, साइकोलॉजी की भी प्रिपरेशन होगी, राइट। और आपको क्या समझना है, अब बच्चों यहां पर दूसरी दूसरी थ्योरी पढ़ लेते हैं, राइट, दूसरी थ्योरी पढ़ लेते हैं, theory of demographic transition. Theory of demographic transition में क्या बोला जाता है बच्चों, जहां पर देख उ, उसने जो थ्योरी ऑफ डेमोग्राफिक ट्रांजिशन है वो यहां पर बताती है कि हमारी जो कंट्री है या हमारी जो नेशन है वो यहां पर थ्री स्टेजेस से होकर गुजरती है, राइट, थ्री स्टेजेस से होकर गुजरती है। और इसका कहने का मतलब ये है कि हर कंट्री जो है वो स्टेजेस से गुजरती है, चाहे वो डेवलप्ड कंट्री हो चाहे वो डेवलपिंग कंट्री हो। जो आज की तारीख में बच्चों डेवलप्ड कंट्री है वो वो पहले डेवलपिंग थी, वो पहले डेवलपिंग थी। यही चीज जो है वो आपको समझनी है। अब यहां पर बोला जाता है जैसे अमेरिका, अमेरिका भी एक टाइम पर डेवलपिंग कंट्री थी, आज वो डेवलप्ड है। तो आपको क्या समझना है, फर्स्ट स्टेज जो होती है वो होती है low population growth in society, और जहां पर आपको नजर आएगा कि जहां पर ग्रोथ रेट जो है वो हमारा लो होता है, क्योंकि डेथ रेट और बर्थ रेट वहां पर हाई है। देखो बच्चों इस बात को समझ लो आप, इस बात को समझ लो आप, जो यहां पर मैं आपको बता रहा हूं वो ये है कि जहां पर डेवलपिंग कंट्री होगी या जो अंडर डेवलप्ड कंट्री होगी, जहां पर डेवलपिंग कंट्री होगी और अंडर डेवलप्ड कंट्री होगी, वहां पर आपको नजर आएगा जो बर्थ रेट है और जो डेथ रेट है वो दोनों के दोनों यहां पर बहुत ज्यादा हाई नजर आएंगे। डेथ रेट और जो बर्थ रेट है वो बहुत ज्यादा आपको यहां पर हाई नजर आएंगे। और जब भी आपको बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों हाई नजर आएंगे, यहां पर आपको नजर आएगा कि ओवरऑल जो आपका ग्रोथ रेट है वो लो होगा, वो आपका लो होगा। यही चीज जो है वो बच्चों आपको यहां पर समझनी है, राइट। क्रिटिसिज्म जो है वो बच्चों हम यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव आंसर्स में करेंगे। अभी जो है मैं ये मेन चाहता हूं आपको कॉन्सेप्ट समझ आ जाए, राइट। क्रिटिसिज्म क्या है कि क्यों नहीं हुई थ्योरी, मैंने आपको बताया था बच्चे कि ग्रीन रेवोल्यूशन एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, बल्कि कार्ल मार्क्स और मार्क्सियन स्कॉलर्स भी जो हैं उस थ्योरी को रिफ्यूट कर देते हैं, वो उसका कोई और यहाँ पर रैशनलाइज कर देते हैं चीज़ों को। बट हमारे लिए क्रिटिसिज्म इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप पढ़ना चाहते हो तब भी जो है वो मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में वो डिस्क्रिप्टिव आंसर्स में करवा दूंगा, राइट। लेकिन अभी जो है जो आपको मैं मेजर मेजर पॉइंट्स बता रहा हूं वो हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो पूरे के पूरे क्वेश्चंस आपके यहां पर आएंगे ही आएंगे।
नाउ जो हमारी सेकंड स्टेज होती है बच्चों, जो सेकंड स्टेज होती है उस उस स्टेज में हमें अक्सर देखने को मिलता है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, या हम इसे बोलते हैं ट्रांजिशनल स्टेज। यहां पर जो theory of demographic, theory of demographic transition है, फर्स्ट स्टेज में बर्थ रेट बहुत हाई होगा, डेथ रेट बहुत हाई होगा। आप क्यों होगा, यहां पर बहुत बच्चे पूछते हैं कि क्यों होगा। बर्थ रेट हाई इसलिए होगा क्योंकि पीपल आर नॉट श्योर. अब देखो मैं आपको एक बहुत सीधा और स्ट्रेट फॉरवर्ड एग्जांपल दूंगा, राइट, सीधा और स्ट्रेट फॉरवर्ड एग्जांपल दूंगा। मुझे सारे के सारे बच्चे जो हैं वो यहां पर कमेंट सेक्शन में ये आंसर करेंगे। अच्छा ये मुझे बताओ, जब किसी बिल्ली के बच्चे पैदा होते हैं या जब मछली के बच्चे पैदा होते हैं या फिर यहां पर अगर किसी डॉग के बच्चे पैदा होते हैं तो उनका एवरेज बेसिस ऑफ नंबर कितना होता है? उनका एवरेज बेसिस ऑफ नंबर जब बच्चे उनके पैदा होते हैं तो वो कितना होता है? बिल्ली के हो गए या, या फिर यहाँ पर डॉग के हो गए या फिर यहाँ पर फिशेस के हो गए। यस बच्चों, यहां पर कितने होते हैं? आठ से बारह, बारह से दस। मछलियों के हजारों में होते हैं, मछलियों के हमारे हजारों में नजर आते हैं। मछली एक टाइम पे एक हजार से ऊपर अंडे देती है, राइट। बिल्ली के पांच से दस। रीजन क्या होता है? और आपने बच्चों अक्सर ये चीज देखी होगी, आपने ये अक्सर चीज देखी होगी कि उनमें जो सर्वाइवल रेट होता है वो बहुत कम होता है। आपने बहुत बार ऐसा ऐसा देखा होगा, आपने बहुत बार ऐसा देखा होगा यहां पर कि जैसे आठ से नौ बच्चे पैदा हुए एक डॉग के, और उस आठ नौ बच्चों में से सिर्फ दो या तीन ही हैं जो बच पाते हैं। सर्वाइवल रेट जो है वो उनका टेन से फिफ्टीन परसेंट रहता है, राइट। सर्वाइवल रेट जो है वो यहां पर इनका दस से पंद्रह परसेंट ही रहता है। आपने कभी किसी शेर को या कभी किसी चीते को देखा है कि उनके पंद्रह बच्चे पैदा हो रहे हैं? कभी आपने किसी शेर को या चीते को देखा है कि एक चीते के पंद्रह बच्चे पैदा हुए हैं? रीजन है बच्चों यहां पर कि शेर अकेला ही काफी होता है, एक शेर ही अकेला होता है काफी पूरे जंगल पर राज करने के लिए। बर्थ रेट और death rate first under developed society में हाई इसलिए होते हैं क्योंकि people are unsure whether my child is going to survive और not survive, right, whether child is going to survive और नॉट सर्वाइव. इसलिए लोग उस समय पे ज्यादा बच्चे पैदा करते थे क्योंकि उनको नहीं पता कि किस बच्चे को बीमारी लग गई और कौन सा बच्चा जो है वो राम को प्यारा कब हो जाएगा, तभी आपको नजर आएगा 1960s में जो आपके ग्रैंडफादर की एज होगी या 1950s में, तब आपको नजर आएगा कि आपके ग्रैंडफादर के पाँच पाँच आठ आठ भाई हुआ करते थे, क्योंकि इंडिया उस समय पे एक अंडर डेवलप्ड कंट्री था। और आप पूछोगे डेथ रेट हाई क्यों है? भाई डेथ रेट हाई इसलिए है यहां पर क्योंकि हमारे पास हेल्थ फैसिलिटीज नहीं होती थी, हमारे पास हेल्थ फैसिलिटीज नहीं होती थी। आज की तारीख में हमारे यहाँ पर कोविड नाइन्टीन की वजह से डेथ जो है वो कम क्यों हुई है? इसलिए हुई है क्योंकि हमारे पास हेल्थ फैसिलिटीज थी, हमारे पास हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर था, राइट। अदरवाइज हमारे यहाँ पर 140 करोड़ से ऊपर जनता है, 140 करोड़ से ऊपर जनता है और हमारे यहाँ पर डेथ जो है वो बहुत कम हुई है। अगर आप यूरोपियन कंट्रीज में देखोगे तो यूरोपियन कंट्रीज में पॉपुलेशन बहुत कम है, 50-50 लाख पॉपुलेशन है और 3-3 लाख 2-2 लाख वहां के लोग मर गए हैं, राइट। जितनी पॉपुलेशन यूपी की अगर आप देखोगे ना, 1/4 यूपी, यूपी की पॉपुलेशन 20 करोड़ है खाली, राइट। यूपी, यूपी की पॉपुलेशन 20 करोड़ है और यूपी की पॉपुलेशन का भी आप वन ट्वेंटियथ करोगे तो आएगी यूरोप पे कुछ कंट्रीज की पॉपुलेशन, उन, उनके भी 10 से 15% लोग मर गए हैं। तो उसके बाद सेकंड स्टेज आती है ट्रांजिशनल स्टेज, जिसमें पॉपुलेशन एक्सप्लोजन होता है, जहां पर डेथ रेट, डेथ रेट डिक्रीज हो जाता है, डेथ रेट डिक्रीज हो जाता है और आपको नजर आएगा, लेकिन जो बर्थ रेट है वो हाई रहता है, बर्थ रेट जो है वो आपका हाई रहता है। अब आपको क्या पता चलेगा, अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग में, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पहली वैक्सीन बनाई थी पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में पहली वैक्सीन बनाई थी। वो वैक्सीन जैसे जैसे आने लग गई वैसे वैसे क्या होने लगा बच्चों, यहां पर डेथ रेट जो है वो डिक्रीज होने लग गए, लेकिन बर्थ रेट अभी भी हाई थे, बर्थ रेट अभी भी हाई थे। अब लोगों को मजा आने लगा बच्चे पैदा करने में, राइट। अब लोगों को मजा आने लगा कि यार और अपनी पॉपुलेशन बढ़ाते हैं। लेकिन कुछ समय बाद जो है वो आपको यहां पर नजर आएगा, कुछ समय बाद आपको नजर आएगा कि लोग समझ जाएंगे कि यार अगर हम पॉपुलेशन ज्यादा बढ़ा लेते हैं तो ओवरऑल ये बर्डन हमारे ऊपर ही होगा, राइट। अब आप यहां पर, अब यहां पर आपको बच्चों समझना ये है कि आपको बच्चों यहां पर समझना यही है कि जहां पर आपको नजर आएगा, जहां पर आपको नजर आएगा कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव हो रहा है, वहां पर डेथ रेट लो हो जाएगा।
जहां पर आपको नजर आएगा, जहां पर आपको नजर आएगा कि अब यहां पर आ, लोगों को समझ आएगा कि पॉपुलेशन का बर्डन बढ़ता चला जा रहा है, वहां पर पॉपुलेशन कम होती चली जाएगी। और जो थर्ड स्टेज है वहां पर डेथ रेट भी लो होगा और बर्थ रेट भी लो होगा, डेथ रेट भी लो होगा और बर्थ रेट भी लो होगा। इंडिया इस समय पर थर्ड स्टेज में जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इस समय पे इंडिया जो है वो अभी सेकंड स्टेज में ही चल रहा है, जहां पर डेथ रेट लो हो चुका है लेकिन पॉपुलेशन एक्सप्लोजन आज भी चालू है, जहां पर 140 करोड़ से ज्यादा लोग हैं और इंडिया अब चाइना को भी सरपास कर चुका है as the world's largest pop and world's pop most populous stage. सबसे ज्यादा पॉपुलस कंट्री कौन सी है? इंडिया है इस समय पे। तो पॉपुलेशन हमारे यहाँ पर एक सबसे बड़ा इशू जो है वो हमें बच्चों नजर आ रहा है। अब यहाँ पर आपको समझना ये है कॉमन कॉन्सेप्ट्स और indicators. So birth rate is the total number of live birth in a particular area. तो यहाँ पर हम अक्सर क्या करते हैं बच्चों, बर्थ रेट हम यहाँ पर देखते हैं number of live birth per thousand population. तो यहाँ पर जैसे सपोज मैं ये देखता हूं कि अगर मेरे यहाँ पर छह लाख लोग हैं, राइट, अगर मेरे यहाँ पर छह लाख लोग हैं तो मैं पर पर थाउजेंड पॉपुलेशन पे देखूंगा कि कितने लाइव बर्थ यहाँ पर हो रहे हैं, राइट। अगर यहाँ पर मैं देखता हूं कि छह लाख लाइव बर्थ हैं और यहाँ पर एक लाख बर्थ हो जाता है, तो मैं देखूंगा यहाँ पर इसको पहले मैं थाउजेंड से डिवाइड करूंगा और इसको भी थाउजेंड से डिवाइड करूंगा, राइट। तो यहां पर आपको क्या समझ आ जाएगा बच्चों कि इतने परसेंटेज के हिसाब से इतने लोग हमें यहां पर नजर आते हैं। सिमिलरली डेथ रेट भी ऐसा ही देखा जाता है, लेकिन आपसे सीबीएसई जो है ना बच्चों वो ये सवाल नहीं पूछेगा। सीबीएसई आपसे पूछेगा कि अगर हमारी कंट्री में हम इंडिकेटर्स के ही बारे में बात कर रहे हैं तो यहां पर नियोनेटाल रेट, यहां पर जो नियोनेटाल रेट है और जो हमारा इन्फेंट मोर्टल रेट है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, इसके बीच में यहां पर क्या फर्क है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट और नियोनेटल रेट। यहां पर मुझे कोई बता सकता है कि इन दोनों बीच में क्या फर्क है बच्चों? हाँ, very good, very good Sakshi, right. तो यहां पर आपको I believe बच्चों जो है वो समझ आ रहा होगा, राइट। तो आपको यहां पर और क्या चीजें समझनी है कि जो नियोनेटाल रेट है वो है यहां पर अगर एक बच्चे की जो डेथ हो जाती है वो 28 डेज में हो जाती है पैदा होने के बाद ही, और जो maternal mortality, infant mortality rate है यहां पे एक बच्चे की डेथ हो जाती है within one year of birth, within one year of birth.
जितने भी इंडिकेटर्स बच्चों हैं यहां पर आपको नजर आएगा कि जितने भी इंडिकेटर्स ये नीचे जाएंगे, जितने भी आपके इंडिकेटर्स नीचे जाएंगे उतनी एक कंट्री की सिचुएशन अच्छी मानी जाती है। अगर आपको नजर आएगा कि किसी कंट्री में अगर सपोज ये मान लो बच्चों कि एक हजार, एक हजार लाइव बर्थ हुआ, राइट, एक हजार लाइव बर्थ हुआ और उसमें से जो नियोनेटाल रेट है वो 148 है। इसका मतलब यही हुआ कि अगर 1000 बच्चे पैदा हो रहे हैं तो 28 दिन के अंदर 148 बच्चे मर गए हैं। तो जितना भी नियोनेटाल रेट कम होगा उतना हमारे लिए अच्छा है, जितना भी इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कम होगा उतना अच्छा है। और एक होता है बच्चों मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट होता है वहां पर आपको नजर आएगा बच्चों, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट होता है जो, उसमें होता है कि जो मदर की डेथ है आफ्टर डिलीवरिंग द बेबी वो सिक्स मंथ्स में हो जाए। अगर एक मदर की डेथ सिक्स मंथ्स में हो जाए आफ्टर डिलीवरिंग द बेबी तो वो एमएमआर में आता है। हम पिछले 40 साल का ट्रेंड देख रहे हैं बच्चों, पिछले 40 साल का ट्रेंड जो है वो हम यहां पर देख रहे हैं और वो ये देख रहे हैं कि maternal mortality rate, neonatal rate और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हमारी कंट्री में कंटिन्यूअसली जो है वो डिक्रीज हो रहे हैं। Maternal mortality rate, neonatal rate, यहां पर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, रीजन क्या है, हमारी गवर्नमेंट हेल्थ के ऊपर एक्सपेंडिचर बढ़ाती जा रही है और जैसे जैसे हमारी गवर्नमेंट हेल्थ के ऊपर एक्सपेंडिचर बढ़ाती जा रही है वैसे वैसे हमारे यहाँ पर पब्लिक फैसिलिटीज इंक्रीज हो रही है। तो यहाँ पर अगर किसी को तकलीफ होती है, जनरली ये बोला जाता है प्रेगनेंसी के टाइम पे there is excess loss of blood, तो अब उसके लिए हमारे पास ड्रग्स आ गए हैं, दवाइयाँ आ गई हैं जिससे कि हम मदर की सिचुएशन को स्टेबलाइज कर सकते हैं। एक मदर की हेल्थ को हम स्टेबलाइज कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास अब एडवांस लेवल ऑफ ड्रग्स आ गए हैं। यही चीज़ें जो हैं वो आपको यहाँ पर बच्चों समझने हैं, राइट। अब यहाँ पर बहुत से बच्चों को कंफ्यूजन होती है कि ये सारी चीज़ें तो समझ ली, अब रिप्लेसमेंट लेवल क्या है। ये है रिप्लेसमेंट लेवल। अब आपको समझना है कि आपके यहाँ पर दो पेरेंट्स होते हैं, हर इंडिविजुअल के पेरेंट्स दो ही होते हैं, एक मदर और एक फादर। तो एक मदर और एक फादर, राइट। जनरली आपने पता, आपने बहुत जगह पर यह सुना होगा बच्चों, हमारी गवर्नमेंट की पॉपुलेशन पॉलिसी आई थी और वो पॉपुलेशन पॉलिसी क्या प्रमोट करती थी, हम दो हमारे दो, हम दो हमारे दो। तो हमारी गवर्नमेंट यही चाहती है कि हर कपल के दो ही बच्चे हों, तभी हमारी गवर्नमेंट ने क्या बोल रखा है, हम दो हमारे दो। और रिप्लेसमेंट लेवल ये होता है रिप्लेसमेंट लेवल ये होता है कि जब एक कपल, मदर और फादर, ये एक टाइम पर ऐसा होगा इस दुनिया से चले जाएंगे। ये अल्टीमेट ट्रूथ है हमारी लाइफ का, हर किसी को यहां से जाना है। जब ये लोग यहां से जा रहे हैं, मदर और फादर, ये अपने आप को रिप्लेस कर रहे हैं। वो कितने लोगों से कर रहे हैं? ये अपने आप को रिप्लेस कर रहे हैं, कितने लोगों से कर रहे हैं? दो लोगों से। इसे हम बोलते हैं रिप्लेसमेंट लेवल। हमारी कंट्री में जो इस समय पर रिप्लेसमेंट लेवल है वो अराउंड 2.1 का है। अब यहां पर क्या बोला गया है, the difference between the birth rate and the death rate, जब ये डिफरेंस जीरो हो जाए तो हमारी कंट्री का जो लेवल है वो यहां पर स्टेबलाइज माना जाएगा, राइट, और रिप्लेसमेंट लेवल पर आ जाएगा। जब हमारा बर्थ रेट और डेथ रेट में कोई डिफरेंस नहीं है तो इसका मतलब ये है कि हमारी कंट्री की जो पॉपुलेशन है वो अब स्टेबलाइज हो गई है, राइट। हमारी जो इस समय पे फर्टिलिटी रेट है वो 2.1 है। फर्टिलिटी रेट क्या है? Fertility rate refers to the number of live birth per thousand women in the child bearing age group. अब चाइल्ड बेयरिंग एज ग्रुप क्या है? किस किस उम्र में वुमेन जो है वो चाइल्ड बेयर करती है? 15 से 49। बट अब हमें क्या नजर आ रहा है, जिस तरीके से बच्चों, जिस तरीके से इस समय पर हमारे यहाँ पर एजुकेशन बढ़ रही है, अब यहाँ पर चाइल्ड बर्थ को डीले कर दिया गया है। पहले चाइल्ड बर्थ जो है बच्चों वो हमें नजर आता था 20, 21, 22, 23 में। अब आज की तारीख में स्पेसिफिकली अर्बन एरियाज में हमें नजर आता है जो वुमेन है वो 25 तक तो स्टडीज को परस्यू करना चाहती हैं और वो शादी करना चाहती हैं 27 और 28 में, और चाइल्ड बर्थ वो करना चाहती हैं 28, 29 और 30 में। तो अब जो है वो काफ़ी ज़्यादा हमारे यहाँ पर क्या नज़र आ रहा है कि चाइल्ड बर्थ को डीले करा जा रहा है। तो यही चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर हमें बच्चों समझ आ रही हैं कि ओवरऑल जो हमारा फर्टिलिटी लेवल जो है वो डिक्रीज हो रहा है। ये हमारा इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है, ये भी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। और आप यहाँ पर देखोगे बच्चों वाइड गैप हमें नजर आएगा, Kerala at par with United States, और जो मध्य प्रदेश की सिचुएशन है वो सूडान से भी खराब है हमारी कंट्री में। अब आपको समझना क्या है कि हमारी कंट्री में जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है या मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है ये हर जगह पर अलग है। आपको नजर आएगा केरला में, आपको क्या नजर आएगा कि केरला में ये मोर्टेलिटी रेट्स जो हैं वो देखो कहाँ है, 6 है फॉर थाउजेंड, लेकिन आपको नजर आएगा कि ये मध्य प्रदेश में कितना है, 46।
अगर 1000 बच्चा पैदा हो रहा है तो मध्य प्रदेश में 46 बच्चे मर रहे हैं, लेकिन केरला में अगर 1000 बच्चे पैदा हो रहे हैं तो सिर्फ 6 बच्चे मर रहे हैं। यही चीज़ जो है वो आपको समझना है। तो मतलब हमारे यहाँ पर पूरी कंट्री का इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट सेम नहीं होता, कहीं पर आपको अलग-अलग चीज़ें जो है वो नज़र आती हैं, राइट। एनीवे, सेक्स रेशो क्या है? I believe आप लोगों को पता है कि हमारे यहाँ पर 1000 अगर बॉयज़ हैं तो उनके अगेंस्ट यहाँ पर कितनी गर्ल्स हैं। तो सपोज 912 गर्ल्स हैं, इसका मतलब यहाँ पर, इसका मतलब यहाँ पर आपको क्या नजर आएगा बच्चों, 88 गर्ल्स, 88 बॉयज जो है वो सिंगल मरेंगे। 88 बॉयज जो हैं वो सिंगल मर जाएंगे अपनी जिंदगी में, उनकी शादी नहीं होगी कभी भी, क्योंकि सेक्स रेशो में गर्ल्स का नंबर कम आ रहा है। और ये रीजन क्यों है? हमारे यहाँ पर गर्ल्स को एक लाइबिलिटी माना जाता है सोसाइटी में। हमारे यहाँ पर गर्ल्स को एक लाइबिलिटी माना जाता है सोसाइटी के अंदर। That is why you will find कि गर्ल्स को अक्सर अबॉर्ट करवा दिया जाता है जब यहाँ पर एक वुमेन प्रेग्नेंट होती है। तो हमारी सोसाइटी में कुछ सो-, सोशल नॉर्म्स हैं, कुछ सोशल नॉर्म्स हैं जो यहाँ पर डिफाइन करते हैं कि इंडिया में एक पेट्रियार्कल सोसाइटी है, इंडिया में एक पेट्रियार्कल सोसाइटी है, राइट, जहां पर लड़कियों को पैदा भी नहीं होने दिया जाता या कभी-कभार जो है वो यहाँ पर लड़कियों को पैदा होने दिया जाता है पर फिर उनकी हमें फिक्र नहीं होती। अच्छा ये बताओ, आप लोगों में से कितने बच्चों ने, आप लोगों में से कितने बच्चों ने एक मूवी देखी है जिसे हम बोलते हैं दंगल? किससे, किसने जो है वो यहाँ पर एक मूवी देखी है बच्चों, दंगल? मुझे जल्दी जल्दी जो है वो कमेंट सेक्शन में बताओगे। और ये कमेंट सेक्शन में ना मतलब मुझे थोड़ी सी शांति सी नजर आ रही है इस समय पे। आपको पता है कि हमारा जो पीक का टाइम चल रहा है, इस समय पे आप लोगों को कमेंट सेक्शन के अंदर बच्चों आग लगा देनी चाहिए, राइट। और आप यहाँ पर शांति से बैठे हुए हो, आपस में शेयर कर रहे हो चीजें। दंगल यशिता ने देखी है, सृष्टि ने देखी है, लवली ने देखी है, नंदिनी ने देखी है, श्रीधा ने देखी हुई है, निवेदिता ने देखी है। अच्छा ठीक है, चलो मान लिया मैंने आपने देखी, रूबी ने भी देखी है। दंगल मूवी का मैं एग्जाम्पल दूंगा आप लोगों को, हेजल ने भी देखी है, प्रणव ने भी देखी है, ठीक है। अब बच्चों ये देखो कि जो दंगल मूवी का एग्जाम्पल, मैं डाउरी का एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूं, दंगल मूवी में आपने देखा होगा जो आमिर खान था उसकी एक ही इच्छा होती है कि मेरा जो है वो बेटा हो और वो मेरे सपने को पूरा करे अखाड़े में उतर उतर कर कि मुझे जो है वो यहाँ पर कुश्ती का चैंपियन बनना है, राइट। लेकिन वो यहाँ पर क्या करता है, लेकिन वो यहाँ पर क्या करता है, जब उसकी बेटी होती है जब उसकी बेटी होती है तो वो एक और बच्चे को पैदा करने की कोशिश करता है, एक और बच्चे को पैदा करने की कोशिश करता है। फिर एक और बेटी होती है, उसके मन में फिर आता है कि यार मेरा अगर लड़का होता तो शायद मैं अपना सपना पूरा कर लूं। फिर वो ट्राई करता है और फिर वो कोशिश करता है कि लड़का पैदा हो, लेकिन फिर से बेटी पैदा होती है। यहां पर इस वजह से भी हमारे यहां पर पॉपुलेशन बढ़ती है इंडिया में, जहां पर लोगों को यहां पर लड़के की बहुत ज्यादा चाहत होती है कि लड़का पैदा हो जाए। और इसको, इस फिनोमिना को हम इंग्लिश में बोलते हैं सन मेटा प्रेफरेंस। इस कॉन्सेप्ट को हम इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों सन मेटा प्रेफरेंस, जहां पर आप कोशिश करते रहोगे, जहां पर आप कोशिश करते रहोगे जब तक आपका लड़का पैदा नहीं हो जाता। और जितनी भी लड़कियां पैदा होती हैं आखिर में वो अनवांटेड गर्ल्स बन जाती हैं, क्योंकि उनको जो है वो कभी भी भगवान से मांगा ही नहीं था। और यही जो लड़कियां हैं इनके खाने पीने पर, एजुकेशन के ऊपर ध्यान नहीं दिया जाता, तभी आपको नजर आएगा ज़्यादातर लड़कियां पाँच साल की उम्र से पहले मर जाती हैं, क्योंकि उनके न्यूट्रिशन पर ढंग से ध्यान नहीं दिया जाता है। तभी हमारी कंट्री में सेक्स रेशो आज की तारीख में डिक्लाइन होता हुआ नजर आ रहा है। I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को बच्चों समझ आ रहा है। जितने भी बच्चों को यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया, मुझे यहाँ पर कमेंट सेक्शन में बताओगे कि क्या आपको चीजें समझ आ रही हैं बच्चों या नहीं आ रही हैं, राइट। Now age structure अगर हम बच्चे बात करें यहाँ पर तो आपको नजर आएगा एज स्ट्रक्चर जो है वो हमारी सोसाइटी में ओवरऑल भी चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। एज स्ट्रक्चर भी जो है वो हमारे यहाँ पर चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। तो आपको नजर आएगा कि इंडिया का जो एज स्ट्रक्चर है वो इस समय पर ऐसा आपको नजर आएगा, एक पिरामिड की तरह, जहां, अच्छा ये तो गलत पिरामिड हो गया बहुत ज्यादा, राइट। एक पिरामिड की तरह आपको यहाँ पर नजर आएगा, जहां पर आपको नजर आएगा बच्चों कि यंग पॉपुलेशन जो है वो हमारे पास बहुत ज्यादा है। यंग पॉपुलेशन जो है वो हमारे यहाँ पर एक डायमंड की तरह आपको इंडिया की जो है वो चीज़ें जो है वो यहाँ पर नजर आएंगी इंडिया में, राइट। और डिपेंडेंसी रेशो की बात जो मैं कर रहा था वो मैं ये कर रहा था बच्चों, ये देखो हमारे यहाँ पर जो, जो हमारे यहाँ पर प्रोडक्टिव एज में माने जाते हैं वो माने जाते हैं 15 से 64। वैसे पहले 60 ही माना जाता था, अब जो है वो यहाँ पर 64 माना जाता है, क्योंकि गवर्नमेंट ने रिटायरमेंट की एज को बढ़ा दिया है। I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को यहाँ पर बच्चों समझ आ गया होगा। आगे चलते हैं।
फिर है size and growth of India's population. India की जो पॉपुलेशन है आपको नजर आएगा एवरेज एनुअल ग्रोथ रेट जो है वो इंडिया का 1.33% से एक्सीड नहीं हुआ। इनफैक्ट 1911 और 1921 में इंडिया में नेगेटिव रेट ऑफ ग्रोथ हमें देखने को मिला है, और उसका रीज़न ये है कि हमारे यहाँ पर एक एपिडेमिक आ गया था, एपिडेमिक आ गया था, वो भी इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक। इस वजह से हमारे यहाँ पर नेगेटिव ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन हमें देखने को मिली है। लेकिन ओवरऑल आपको नजर आएगा हमारे यहाँ पर 2.2 से भी परसेंटेज पॉपुलेशन बढ़ी है। कब बढ़ी है? अराउंड नाइनटीन, नाइनटीन सिक्सटीज़ में, हाँ 1960 से 80 के बीच में। तो आपसे ये चीज़ें बच्चों पूछी जाएंगी, क्या इंडिया में, क्या इंडिया में यहाँ पर, क्या इंडिया में यहाँ पर ये पॉपुलेशन कभी नेगेटिव ग्रोथ हुई है? तो आपको पता होना चाहिए 1911 से 1921 के बीच में इंडिया में नेगेटिव हुई है, राइट। चलो आगे चलते हैं। ये देखो, ये आपको पूरा चार्ट जो है वो याद होना चाहिए, ये आपको बच्चों याद होना चाहिए। और इसमें आपको सबसे लेटेस्ट चीजें क्या पढ़नी है, एक तो ये पढ़ना है आपको, ये नेगेटिव है, और आपको पढ़ना है पिछले 20 साल का डेटा ये, और जब हमारी कंट्री इंडिपेंडेंट हुई थी तब। यहां पर यही क्वेश्चन जो है वो आपसे 6 मार्क के में पूछ भी सकते हैं, राइट। यही चीजें आपको यहां पर समझनी है बच्चों। अभी के सेशन पर ज्यादा ध्यान दो, 1 अप्रैल को जो होगा वो देखा जाएगा, वो 1 अप्रैल को देख लेंगे। अभी जो मैं पढ़ा रहा हूं उसको पढ़ो। फिर बर्थ रेट और डेथ रेट आपको बच्चों नजर आएगा हमारे यहां पर कंटिन्यूअसली डिक्लाइन हुए हैं। बर्थ रेट और डेथ रेट हमारे यहां पर कंटिन्यूअसली डिक्लाइन हुए हैं। वो क्यों डिक्लाइन हुए हैं? क्योंकि यहां पर हेल्थ के ऊपर हम पैसा जो है वो यहां पर खर्च कर रहे हैं। हाँ, ये चार्ट वाला चार्ट है ना, जो ये चार्ट, ये आपको 6 मार्क का क्वेश्चन आएगा इसका, मैं आपको पहले ही बता देता हूं। अच्छा चलो आगे चलते हैं। और एज स्ट्रक्चर के बारे में अगर हम देखें तो आपको नजर आएगा बच्चों, ये एज स्ट्रक्चर में हमारे यहाँ पर एज कॉम्पोजिशन क्या है और इस समय पर मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ। अभी हमारे पास जो लेटेस्ट डेटा है वो है 2011 का। हमें नजर आ रहा है कि 29% हमारे यहाँ पर 14 इयर्स तक बच्चे हैं और 60 ईयर, 60 प्लस में हमारे पास कितने हैं यहाँ पर 8% है। तो मतलब हमारा जो डिपेंडेंसी रेशो है वो है बच्चों यहाँ पर 37%, राइट, 37% है। और जो 63% है वो हमारी यहाँ पर इस समय पे कौन है, प्रोडक्टिव पीपल है।
तो ओवरऑल हम क्या नजर आ रहा है बच्चों, ओवरऑल नजर क्या आ रहा है कि हमारे यहाँ पर बच हमारे यहाँ पर ओवरऑल यंग पॉपुलेशन ज़्यादा है और इसी को बच्चों हम बोलते हैं डेमोग्राफिक डिविडेंड। ये टर्म एग्जाम में आने के पूरे चांसेस हैं, जहां पर आपसे पूछा जाएगा कि भाई डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है, डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है वो यहाँ पर क्या होता है। डेमोग्राफिक डिविडेंड, डिविडेंड का मतलब होता है बच्चों यहाँ पर प्रॉफिट, डिविडेंड का मतलब होता है प्रॉफिट। तो हमारे यहाँ पर हमारी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा यंग है, इससे हमारा प्रॉफिट होने के पूरे चांसेस हैं, इससे हमारे प्रॉफिट होने के पूरे चांसेस हैं जो हमारे नेचुरल जो हमारे नेचुरल इकोनॉमिक ग्रोथ को इंक्रीज करेगी, राइट। यहाँ पर बच्चों ये सवाल मत पूछो कि आप कहाँ से हो, आप अपनी इंस्टा आईडी दे दो, आप अपनी स्नैपचैट आईडी दे दो, आप मुझे अपनी पुरानी नकली फ़ोटो भेज दो। बच्चों ये कुछ काम नहीं आएगा, काम आएंगे सिर्फ और सिर्फ आपके क्लास ट्वेल्थ के नंबर जो आपको तैयारी करवाएंगे सी यू ई टी के लिए और उसके नंबर। अदरवाइज ये जो स्नैपचैट आईडी है, ये इंस्टाग्राम की आईडी है, ये बच्चों सिर्फ और सिर्फ यहीं पर धरा रह जाएगा। कोई आपको लड़का लड़की बन के मैसेज करता रहेगा और आप बेवकूफ़ बनते रहोगे। इसलिए समय ये है कि आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें और बाकी चीज़ों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दें कि तुम कहाँ से हो, मैं यहाँ से हूँ। अरे तुम कहीं से भी हो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। तुम जहाँ खड़े हो जाओ वक्त वहीं ठहर जाए, ऐसी पढ़ाई करो, राइट। नहीं तो जिंदगी भर पूछते ही रहोगे तुम कहाँ से हो और तुमसे कोई नहीं पूछेगा कि तुम कहाँ से हो, राइट। मेरी बात का बुरा नहीं मानना है, इससे हमेशा आपको सीख लेनी है कि आपको इतनी पढ़ाई करनी है कि आपसे लोग पूछें कि भैया कहाँ से हो आप, मुझे पाँच मिनट का समय दे दो, आपसे बात करनी है पाँच मिनट के लिए। लेकिन तुम क्या है सबसे यही पूछते रहते हो कि तुम कहाँ से हो, तुम कहाँ से हो, हम कहीं से नहीं हैं, राइट। अब यहां पर बात हो रही है डेमोग्राफिक डिविडेंड के बारे में। अब डेमोग्राफिक डिविडेंड होता क्या है आपको यहां पर बच्चों समझ लो पहले। Demographic dividend results from an increase in the proportion of workers relative to non workers in the population. जितने ज़्यादा वर्कर्स होंगे हमारी सोसाइटी के अंदर उतना ज़्यादा हमारी इकोनॉमी जो है वो ग्रो करेगी। लेकिन सबसे ज़्यादा लोगों को डर यही लगता है कि जो वर्कर है वो होना चाहिए स्किल्ड। यहाँ पर अगर वर्कर है वो स्किल्ड नहीं है, अगर वर्कर है और वो स्किल्ड नहीं है, वो अनस्किल्ड या नॉन स्किल्ड है, तो जो हमारी डेमोग्राफिक डिविडेंड है ये बन जाएगा बच्चों डेमोग्राफिक डिजास्टर।
ये बन जाएगा बच्चों डेमोग्राफिक डिजास्टर। यही चीज़ जो है वो आपको यहाँ पर समझनी है, यही चीज़ जो है वो आपको समझनी है। और इंडिया जो है वो डेमोग्राफिक डिविडेंड, डेमोग्राफिक डिविडेंड 2005 के, 2005 के आसपास उस स्टेज में एंटर कर गया था और इंडिया 2043 तक, 2040 तक डेमोग्राफिक डिविडेंड की स्टेज में ही रहने वाला है। तो हमारे यहाँ पर जितना कम डिपेंडेंसी रेशो जो है वो यहाँ पर रहेगा, ओवरऑल हमारी कंट्री के लिए उतना अच्छा ही यहाँ पर रहने वाला है। अगर हम बात करें डिक्लाइनिंग सेक्स रेशो के बारे में तो मैंने आपको बता दिया इसके लिए सबसे ज़्यादा जो बड़े रीज़न है बच्चों वो है पेट्रियार्की, वो है हमारे सोसाइटी के सोशल नॉर्म्स, और वो है यहाँ पर बच्चों टेक्नोलॉजी, अवेलेबिलिटी ऑफ टेक्नोलॉजी। अगर मुझे पता चल जाता है, एक, एक, एक चीज़ होती है बच्चों यहाँ पर जिसे हम बोलते हैं अल्ट्रासाउंड मशीन। अल्ट्रासाउंड मशीन के थ्रू मुझे पता चल जाता है पहले ही कि जो वूम्ब में है मदर की वो क्या बॉय है या वो गर्ल है। और अगर मुझे वो पता चल जाता है कि वो यहाँ पर वूम्ब में बॉय और गर्ल है तो यहाँ पर मैं यहाँ पर एबॉर्शन को ऑप्ट कर सकता हूँ। दो, हमारी गवर्नमेंट ने, हमारी गवर्नमेंट ने एबॉर्शन को बैन कर रखा है बिकॉज ऑफ दीज रीजंस, लेकिन एबॉर्शन आज भी हमारे यहाँ पर कुछ कंडीशंस में अलाउ करा जाता है, राइट। हाँ, आज दोनों बुक्स खत्म हो जाएंगी बच्चे, आप चिंता मत करो, राइट। और अगर हम लिटरेसी के बारे में बात करें तो आपको नजर आएगा बच्चों कि हमारे यहाँ पर लिटरेसी के लेवल भी जो हैं वो ओवरऑल हमारी कंट्री में बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो आपको एक भी ऐसा ईयर नहीं नजर आएगा जहां पर लिटरेसी जो है वो यहाँ पर नज़र नहीं आ रही, मतलब लिटरेसी जो है वो बढ़ नहीं रही है क्योंकि गवर्नमेंट पैसा पूरा खर्च कर रही है। हाँ बिल्कुल, it is illegal right now, it is illegal, but it is legal in some condition. जैसे रेप केसेस में होता है, रेप केसेस में अगर कोई लड़की प्रेग्नेंट हो जाती है तो यहाँ पर गवर्नमेंट उसको अलाउ करते हैं अबॉर्ट करने के लिए। या कोई चाइल्ड, अ, डिफॉर्मिटी हो जाती है, जो फीटस है अगर हमें पता है कि वो पैदा होते ही मर जाएगा या पैदा होने के बाद मदर की डेथ हो जाएगी तो अबॉर्ट कर दिया जाता है। रूरल अर्बन डिफरेंस के बारे में बात करें तो आज भी हम क्या देख रहे हैं कि हमारी कंट्री में 68.8% पॉपुलेशन हमारे यहाँ पर रूरल एरियाज में रहती है। इसका मतलब आज भी हमारा जो कंट्री है it is a country of villages और only 31.2% people are living in the urban areas. But आपको यहाँ पर समझना क्या है बच्चों, आपको यहाँ पर समझना क्या है कि रूरल अर्बन पॉपुलेशन में ज़्यादा फर्क नहीं आ रहा, लेकिन ओवरऑल हम यहाँ पर अर्बनाइजेशन की तरफ चल चुके हैं। अर्बनाइजेशन का मतलब है process of urbanising, process of urbanising, right.
बच्चे अमरिक, आपको भी नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे, लेकिन उसी शर्त पर जब आप पूरा लेक्चर देखोगे, राइट। I believe मेरा पॉइंट आप बच्चों को समझ आ रहा है। अब हम आ जाते हैं बच्चों नेक्स्ट चैप्टर पे। फिलहाल मुझे आप लोगों से एक यही चीज़ पूछनी है कि अभी तक जो हमने समझा, जो अभी तक हमने पढ़ा, वो आप लोगों के दिमाग में घुसा या नहीं घुसा? कुछ चीज़ जो है वो नज़र आई बच्चों या नहीं आई? बच्चे ये हाईएस्ट और लोएस्ट जो हमारा जो हाईएस्ट और लोएस्ट सेक्स रेशो है, ये मैं आपको एमसीक्यू के थ्रू पढ़ाऊंगा, ये मैं आपको एमसीक्यू के थ्रू पढ़ाऊंगा। ओके, चलो आगे चलते हैं अब। ठीक है, नहीं फैमिली प्रोग्राम वगैरह जो है, ठीक है ना, हो गया ना। Population policy, right, population policy ये हमारा बेटा डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस में होगा, राइट। अब देखो देखो बच्चों क्या है ना कि अगर मैं हर टॉपिक को पकड़ लूंगा तो रात के चार बज जाएंगे, इसलिए मैंने कोई चीज़ सोची है कि मैं आप लोगों को वो मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में पढ़ाऊंगा। अभी मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वाला चैप्टर जो है वो आप लोगों के साथ नहीं करा है। नहीं नहीं नहीं, आपको यही समझना है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के चैप्टर आपको अभी क्लास होगी उसकी, तो आप रुक जाओ। हाँ, स्पेसिफिकली डेटा आ सकता है कोई पेपर में, राइट। ठीक है, आगे चलते हैं बच्चों। हमारे चैप्टर का नाम है social institutions continuity and change, continuity and change, right. अब आपको क्या समझना है बच्चे, नहीं वो पहला चैप्टर बड़ा है, दूसरे बाकी के चैप्टर धीरे धीरे होंगे, ठीक है। इंग्लिश वर्ड, अब देखो कास्ट के बारे में बात करी जा रही है। आपको पता है कि हमारी कंट्री में जो है वो कास्ट जो है, कास्ट जो है वो एक बहुत बड़ा सोशल इंस्टीट्यूशन है। और ये जो कास्ट वर्ड है ये ग्रीक वर्ड से लिया गया था, जिसका हम बोलते हैं पोर्चु पोर्चुगीज वर्ड से डिराइव करा है, जैसे हम बोलते हैं कास्ता। अब ये हमारी कंट्री में कास्ट का जो है ना वो बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि कास्ट जो है वो लोगों को डिवाइड कर देती है पूरा। हमारे शास्त्रों में, शास्त्रों में एक डॉक्यूमेंट है, उस डॉक्यूमेंट में बच्चों ये लिखा हुआ है कि हमारी सोसाइटी में लोगों को चार कैटेगरीज में डिवाइड कर रखा है। उस डॉक्यूमेंट का नाम है पुरुषुक्ता हाइम, पुरुषुक्ता हाइम, और इस हाइम में लिखा हुआ है कि जो मैन है वो भगवान के चार हिस्सों में से पैदा हुआ, राइट। यहां पे मैन जो है वो यहां पर भगवान के चार हिस्सों में से पैदा हुआ, राइट। अब यहां पर क्या है कि जो गॉड है, जो भी गॉड के फोरहेड से, जो भी गॉड के फोरहेड से जन्म ले रहे हैं वो बना ब्राह्मण। जो जो गॉड के फोर आर्म से यानी कि बाजू में से ओरिजिनेट हो रहे हैं वो बना क्षत्रिय। जो गॉड के थाइज में से, जांग में से जन्म ले रहे हैं वो है यहां पर वैश्य। और जो लोग यहां पर भगवान के फीट में से ओरिजिनेट हुए हैं वो यहां पर, यहां पर बने वो शूद्र। कास्ता, कास्ता एक बेटा पोर्चुगीज वर्ड है, उसी से ही बना है वर्ड कास्ट, बना है कास्ट। ये एक पोर्चुगीज वर्ड है और इस पोर्चुगीज वर्ड का मतलब जो है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब यहां पर आपको क्या समझना है कि इंडिया में जब हम बात करते हैं, कास्ता बेटा सी से स्टार्ट होता है, के से स्टार्ट नहीं होता, राइट। कास्ता का मतलब क्या है? प्योर ब्रीड, ब्रीड नस्ल होती है ना जो, वो है यहां पे, राइट। और आपको क्या समझना है बच्चों यहां पे कि हमारे यहां पे, हमारे यहां पर क्या हो रहा है कि कास्ट को दो वर्ड से अक्सर यूज करा जाता है, वो है यहां पर जाति और वर्णा। और आपको पता होना चाहिए जो हमारी कंट्री में वर्ड इस्तेमाल करते हैं हम वर्णा, वर्णा का मतलब होता है बच्चों कलर, वर्णा का मतलब होता है कलर। तो आपको यहां पर नजर आएगा कि हर यहां पर कैटेगरी के इंडिविजुअल को एक कलर असाइन कर रखा है। बहुत सब, बहुत से बच्चे ये भी पूछते हैं कि आपने अनटचेबल दलित के बारे में बात नहीं करी। अब यहां पर आपको, आपको यहां पर क्या समझना है बच्चों कि जो दलित्स हैं वो यहां पर मेंशन ही नहीं थे, पुरुषोक्ता हाइम में मेंशन ही नहीं थे। जो यहां पर बच गए वो बन गए बच्चों आउटकास्ट यानी कि दलित, राइट। ये हमारे, ये हमारे डॉक्यूमेंट्स बोलते हैं, इसका कोई भी साइंटिफिक एविडेंस नहीं है। मेरी नज़र में आज की तारीख में जो चीज़ बच्चों मैटर करती है वो करती है मेरिट। मेरिट है बस जो है आज की तारीख में, जो जीता वही सिकंदर, आप यही बात मान के चलो, यो जो जीता वही सिकंदर है आज की तारीख में। आज की तारीख में वो सिकंदर नहीं है जो ब्राह्मण है या जो शूद्र है, जो जीत गया वो सिकंदर है। तो आपको यही चीज़ ध्यान रखनी है और ये फालतू की चीज़ें मत करो। हैप्पी बर्थडे, हैप्पी एनिवर्सरी, किसी का बर्थडे और किसी की एनिवर्सरी यहाँ पर नहीं है, राइट।
आगे चलते हैं बच्चों। अब यहाँ पर आपको क्या समझना है कि हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिलेशन माना जाता है जाति और वर्णा में। अब आपको यहाँ पर पता है, अच्छा ये बताओ, यहाँ पर, यहाँ पर हमारे यहाँ पर आप लोगों में से कितने लोगों ने, कितने लोगों ने यहाँ पर एक मूवी देखी है आर्टिकल 15? कितने बच्चों ने आर्टिकल 15 मूवी देखी है? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। हाँ जानकी, हाँ डेटा का वीडियो बनाया जाएगा, खुश, डेटा का वीडियो बनाया जाएगा, राइट। चलो बताओ, आपने बच्चों ये देखा होगा जब यहाँ पर आयुष्मान खुराना बात कर रहा होता है ब्राह्मण्स के बारे में, तो ब्राह्मण्स में भी जात वो हैं, यहाँ पर जाति क्या है कि क्षत्रिय है, तो इसमें भी आपको नजर आएगा अलग-अलग कैटेगरी के लोग हैं। हमारे यहाँ पर कास्ट एज अ सिस्टम जो है वो इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है कि जो सबसे ऊपर वाला ब्राह्मण होगा ना, वो नीचे वाले ब्राह्मण से बात नहीं करेगा। जो क्षत्रिय है वो सबसे ऊपर श्रेणी का जो क्षत्रिय होगा वो नीचे वाली श्रेणी से क्षत्रिय से बात नहीं करेगा। मतलब लोगों को क्या लगता है कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य और जो शूद्र है खाली यही डिफरेंस है। नहीं, आपको नजर आएगा कि एक ब्राह्मण में भी सात आठ तरीके के ब्राह्मण होते हैं और जो सबसे ऊपर वाला ब्राह्मण है वो सबसे नीचे वाले ब्राह्मण से बात नहीं करता। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर हमारे यहाँ पर कास्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा डीप है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। आपको लगता है कि खाली इन दोनों में है, नहीं, ये आपस में भी लड़ते हैं। ब्राह्मण ब्राह्मण से लड़ रहा है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हमें नज़र आ रही हैं। ओवरऑल अगर हम यहाँ पर देखें, कास्ट सिस्टम जो है वो खाली पहले चार डिवीजन का था, लेकिन पोस्ट वैदिक पीरियड में कास्ट जो है ना वो और ज़्यादा डीप बन गया है। कास्ट जो है वो यहाँ पर और ज़्यादा डीप बन गया है। लेकिन कास्ट की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, कुछ फीचर्स हैं जो आपको समझने हैं। वो है caste is determined by birth. Caste is determined by birth, यानी कि जिस घर में आप पैदा होगे आप वही जाति जो है वो ऑक्यूपाई कर लोगे।
वही जा, जाति जो है वो आप यहाँ पर ऑक्यूपाई कर लोगे। अगर आप ब्राह्मण घर में पैदा हुए तो आप ब्राह्मण, दलित घर में पैदा हुए तो दलित। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि हर जगह पर कास्ट के एक अलग अलग रूल्स हैं, कास्ट के स्ट्रिक्ट रूल्स हैं अबाउट मैरिज, यानी कि आप जिस जाति में पैदा होते हो उसी जाति में आपको शादी करनी होती है। यानी कि आप यहाँ पर एंडोगैमस का मतलब क्या होता है बच्चों, एंडो का मत, एंडोगैमस का मतलब जिसमें आपको शादी, जिसमें आप पैदा हुए उसी में शादी करनी है। एक होते हैं बच्चों एक्सोगैमी, एक होती है एंडोगैमी और एक होती है एक्सोगैमी। एंडोगैमी में क्या होता है कि आपको उसी ग्रुप में शादी करनी है और एक्सोगैमी में आपको अपने ग्रुप से बाहर शादी करनी है। लेकिन जनरली इंडिया में एंडोगैमी बहुत ज़्यादा फॉलो करी जाती है। जैसे आपको नज़र आता है, जैसे आपको नज़र आता है कि यादव यादव से शादी करते हैं, यादव यादव से शा-, शादी करते हैं, कन्हैया कन्हैया से शादी करेगा, है ना, समझ आ रहे हो, कन्हैया झा, सॉरी मैंने कन्हैया बोल दिया, कन्हैया तो राधा से शादी करेगा पर झा झा से शादी करता है। यही जो है वो यहाँ पर चीज़ें जो हैं वो आपको समझनी है, राइट। अब caste member also involves rules about food and food sharing. बच्चों इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं कमेंसैलिटी। कमेंसैलिटी का मतलब होता है एक्ट ऑफ ईटिंग टुगेदर। आप अक्सर देखते हो कि हमारे यहाँ पर लोग परहेज करते हैं अगर कोई छोटी जाति से बिलोंग करता है ना, राइट, छोटी जाति से बिलोंग करता है तो लोग उसके साथ खाना नहीं खाते, वो कहते हैं कि हमारी भी जाति छोटी हो जाएगी। ये लोगों के माइंड में भ्रम है बच्चों, ऐसा कभी भी कुछ नहीं होता, जाति तो होती ही नहीं है, लेकिन लोगों के मन में भ्रम है ये, राइट। अच्छा, यहाँ पर एक बच्चा पूछ रहा है कि कौन सा कलर एसोसिएटेड है विद हुम। नहीं, ये बच्चों इंपॉर्टेंट नहीं है। फर्क ये है कि मैंने Sociology पोस्ट ग्रेजुएशन के बच्चों को भी पढ़ाई हुई है, तो that is why वो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ, बट वो इंपॉर्टेंट नहीं है कि वैसे ब्राह्मण्स को वाइट कलर असाइन करा गया है, राइट। चलो, caste involve a system hierarchy of rank. तो हायरार्की है ब्राह्मण क्षत्रिय ऐसे करके, और they have a sub division within themselves. तो मैंने बता दिया अलग अलग तरीके के ब्राह्मण खुद हैं यहाँ पे। और caste are traditionally linked to occupation. अब यहाँ पर ये देखो, आपको मैं हर चीज जो है ना वो एग्जाम्पल के थ्रू समझा रहा हूं। जैसे जो लोहार है वो कौन है, जो आयरन का काम कर रहा है। जो सोनार है वो कौन काम कर रहा है, वो गोल्ड का काम कर रहा है। जैसे ही जो तेली है वो किसका काम कर रहा है? वो ऑयल मैन है। आपको क्या नजर आ रहा है? ये ये आपको नजर क्या आ रहा है कि caste is linked to occupation. जो आपकी जाति है वही आपका काम है। लोहार जाति से कुछ लोग आते हैं, तेली जाति से कुछ लोग आते हैं, सोनार जाति से कुछ लोग आते हैं, उनका ऑक्यूपेशन ही वही होता है, राइट। यही चीज जो है वो आपको समझनी है। कास्ट की मैं आपको यहाँ पर सबसे ज्यादा फीचर और कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहा हूं। अब यहाँ पर बच्चों कॉन्सेप्ट आता है प्योरिटी और पॉल्यूशन का। प्योरिटी और पॉल्यूशन का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पर यही है कि जो जितना ज़्यादा प्योर काम करेगा उसकी रैंक उतनी ज़्यादा ऊपर होगी, जो जितना ज़्यादा पॉल्यूटेड काम करेगा उसकी रैंक उतनी नीचे होगी। तो यहाँ पर आपको नज़र आएगा जो ब्राह्मण है तो वो क्या काम करता है, वो क्या काम करता है, वो यहाँ पर आपको नजर आएगा ब्राह्मण काम करते हैं जैसे आ, रिच, रिचुअल्स करना, यहाँ पर आ, संस्कृत के श्लोक को पढ़ना, ये सारी चीज़ें ब्राह्मण कर रहा है, तो उसका काम बहुत ज़्यादा हाई स्टेटस का माना जाता है। लेकिन जो दलित होता है वहाँ पर सोसाइटी में उसका क्या काम होता है, एनिमल की डेड बॉडीज को कलेक्ट करना, लोगों के फीकल वेस्ट को कलेक्ट कर कर डिस्पोज करना। अब ये काम पॉल्यूटेड माना जाता है, तो इसी वजह से दलित्स को सोसाइटी के बाहर रखा जाता है और that is why ब्राह्मण का काम सबसे प्योर माना जाता है, इसलिए उनका स्टेटस सबसे ऊपर माना जाता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखोगे कि ये ब्राह्मण्स ने ही ये टास्क इन लोगों को दिए हैं। आप ब्राह्मण जो है वो आप दलित्स को बोल दो कि तुम यहाँ पर संस्कृत के श्लोक पढ़ लो तो वो भी प्योर हो जाएंगे, लेकिन ब्राह्मण्स ये करने ही नहीं देते। प्रॉब्लम बस यही वाली बात है। तो इन्होंने रूल्स जो हैं वो अपने लिए ही बनाए हैं और अपने आप को हेडमास्टर बना लिया। फर्क यहाँ पर बस यही है, राइट बच्चों, फर्क बस यहाँ पर यही है। अगर हम बात करें कॉलोनियलिज्म एंड कास्ट के बारे में बच्चों, कॉलोनियलिज्म एंड कास्ट के बारे में अगर हम यहाँ पर बात करें तो आपको क्या समझना है कि हमारे यहाँ पर not all the changes brought were intended और डिलिबरेट। मतलब ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेट ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटर्स जो हैं वो यहाँ पर कास्ट को समझना चाहते थे, ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटर्स कास्ट को समझना चाहते थे, तो इसलिए कास्ट को समझने के लिए उन्होंने यहाँ पर सेंसस करा। और जब उन्होंने सेंसस करा तो यहाँ पर एक सेंसस कमिश्नर आए जिनका नाम है हर्बर्ट रिजली। हर्बर्ट रिजली ने जब कास्ट सेंसस करा तो यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आई कि कास्ट जो पहले एक वेग आइडेंटिटी थी अब वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और कॉन्क्रीट आइडेंटिटी बन गई है। लोग अपने आप को जो है वो कास्ट के बेसिस से जानने लग गए हैं। तो हमारे यहाँ पर और क्या चीज़ें नज़र आई, अब आपसे क्या पूछेंगे वन मार्क क्वेश्चन में, 1901 में सेंसस हुआ, डायरेक्शन किसकी? हर्बर्ट रिजली में। और इंडिया में सबसे पहला कास्ट सेंसस कब हुआ? इसी टाइम पर हुआ, राइट। और हर्बर्ट रिजली उस समय पे सेंसस कमिश्नर थे। आपको यही चीजें समझनी है कि उसी टाइम से ही हमारे यहाँ पर कास्ट का जो है वो रोल पलटता चला गया, क्योंकि अब क्या हुआ, कास्ट जो है वो अब रिकॉर्ड हो रही है, वो अब काउंट हो रही है। इस वजह से कास्ट जो है अब उसकी आइडेंटिटी चेंज होती हुई नजर आ रही है। अब और आपको क्या नजर आ रहा है बच्चों, ये जो आपको फोटोज नजर आ रही हैं सारी, ये जो आपको सारी की सारी फोटोज नजर आ रही हैं बच्चों, <clears throat> ये यही है कि उस समय पे ब्रिटिशर्स ने जमींदार्स को एक हाई स्टेटस दिया। जमींदार जो है वो अपर क्लास बनाया गया उस समय पे। ये अपर क्लास क्यों बना? क्योंकि जमींदार जो है उस समय पे अपर कास्ट था। तो ब्रिटिशर्स ने जब कास्ट के स्टेटस को कलेक्ट करा तो उन्होंने देखा, उन्होंने देखा यहां पर बच्चों कि यहां पर जिनका अपर कास्ट है उनको ऊंचा दर्जा देना चाहिए। तो ब्रिटिशर्स ने जमींदार्स को यहां पर प्रॉपर्टी राइट दे दिए और अब कास्ट जो है वो क्लास में पलट गई। कास्ट जो है वो आपका बच्चों रिचुअल हायरार्की बताती है, रिचुअल हायरार्की बताती है। क्लास जो है वो आपकी इकोनॉमिक हायरार्की बताती है। तो land owners in the modern sense rather than the feudal classes. अब यहां पर क्या हुआ, ब्रिटिशर्स ने उनको जमींदार को प्रॉपर्टी राइट्स बना दिए। यही ब्रिटिशर्स जो हैं अब यहां पर एक एक्ट पास करते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, और उसमें जो है वो शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट की एक लिस्ट बनाते हैं। जो भी हमारे यहाँ पर सबसे, सबसे डाउन ट्रॉडन पीपल हैं उनकी लिस्ट जो है वो यहाँ पर क्रिएट करवाई गई, राइट। अब I believe बच्चों ये पॉइंट आप लोगों को समझ आ रहा है या नहीं आ रहा? यस बच्चों, अब ये पॉइंट आप लोगों को समझ आ रहा है या नहीं आ रहा कि किस तरीके से कास्ट हमारी सोसाइटी में जो है वो चल रहा है। अगर हम बात करें कास्ट इन द प्रेजेंट के बारे में, तो आज की तारीख में कास्ट जो है वो अब डाइल्यूट हो गया है। लोगों को अब थोड़ा कम फर्क पड़ता है, लोगों को अब थोड़ा कम फर्क पड़ता है कि तुम्हारी जाति या तुम्हारा धर्म या तुम्हारी कास्ट जो है वो यहाँ पर क्या है। अब लोगों को फर्क इससे पड़ता है कि आपका जो काम है वो अच्छा है या नहीं है।
इससे ज़्यादा लोगों को अब फर्क नहीं पड़ता। तो इसलिए अब ज़माना मेरिट का आ चुका है। पहले था वो ज़माना बच्चों जब बोला जाता था कि राजा का बेटा राजा ही बनेगा, अब ऐसा नहीं है। अब रिक्शा वाले का बेटा भी राजा बनने की काबिलियत रखता है, पहले ऐसा नहीं होता था। I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को यहाँ पर समझ आ गया। अब जो ये सोशल रिफॉर्मर्स हैं, इन्होंने ऐसा हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा रोल जो है वो प्ले करा है कास्ट के, कास्ट को ख़त्म करने के लिए। तो आपसे पूछ सकते हैं कि जो ये स्लोगन है one caste one religion one god for all men, ये किसने कहा था? तो ये श्री नारायण गुरु ने कहा था। ये केरला में इनका जन्म हुआ। Now south India में जो है leader of the lower caste movement कौन है? तो आपसे ईवी रामास्वामी नायकर, ये आपको पूछा जा सकता है, ठीक है, ये आपसे पूछा जा सकता है। तो इस बात को ध्यान रखना, इस बात को ध्यान रखना, राइट। अब यही बोला जाता है ओवरऑल बच्चों, अब ओवरऑल यही बोला जाता है कि कास्ट जो है एज अ सिस्टम जो है वो यहाँ पर डाइल्यूट होता चला गया है। और आपको क्या समझना है, हाँ बिल्कुल वो सुपर थर्टी का ही डायलॉग है, राइट। अब यहाँ पर एक, यहाँ पर एम एन श्रीनिवास हैं बच्चों। एम एन श्रीनिवास ने एक स्टडी करी कूर्ग विलेज में, और उन्होंने बताया कि हमारे यहाँ पर social mobility in the caste system. अब मैंने आपको बताया जैसे कि हमारे यहाँ पर जो कास्ट सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा रिजिड है। अगर आप लोगों को पता होगा, अगर आप लोगों को पता होगा कि हमारे यहाँ पर अगर कोई इंडिविजुअल किसी कास्ट के अंदर पैदा हो जाता है तो वो दूसरे कास्ट का काम नहीं कर सकता। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बच्चों ये है कि ये मान के चलो, ये मान के चलो कि जैसे सपोज अगर मैं वैश्य जाति में पैदा होता हूँ, वैश्य कास्ट में पैदा होता हूँ और मुझे जो है वो युद्ध लड़ना है, तो मैं युद्ध नहीं लड़ूंगा। क्यों? क्योंकि युद्ध जो लड़ने का काम है वो सिर्फ क्षत्रिय करते हैं, ऐसा बोला जाता है। अब, अब ऐसा नहीं होता, पहले ऐसा बहुत ज़्यादा होता था। तो मोबिलिटी नहीं है, मतलब कि मैं अच्छा काम नहीं कर सकता बावजूद इसके, बावजूद इसके कि मैं काबिल हूँ, मतलब मेरे अंदर वॉरियर वाली कैपेबिलिटीज हैं लेकिन मैं वॉर नहीं लड़ सकता। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है। तो इसे हम बोलते हैं मोबिलिटी। मोबिलिटी जो है वो बिल्कुल भी नहीं है। मोबिलिटी का मतलब है एक्ट ऑफ मूवमेंट, मैं मूव नहीं कर सकता बावजूद इसके कि मैं बहुत बड़ा वॉरियर हूं।
श्रीनिवास ने एक विलेज में स्टडी करी और बाद में बताया कि there is something called Sanskritization. और संस्कृताइजेशन का मतलब यही होता है कि आप जो है वो अपने बिहेवियर को संस्कृताइज कर रहे हो। अब इसका मतलब क्या है, इसको आप यहाँ पर अवॉइड करो, जो मैं ऊपर बना रहा हूं इसके ऊपर ध्यान रखो। तो हमें पता है बच्चों कि यहाँ पर चार वर्ण है, ब्राह्मण, देन बच्चों क्षत्रिय, फिर है हमारा वैश्य और फिर है हमारा शूद्र। तो ये वन, टू, थ्री और फोर। संस्कृत टेक्स्ट में लिखा हुआ है कि खाली यही तीन लोग, यही तीन लोग जो हैं वो संस्कृत टेक्स्ट पढ़ सकते हैं। खाली यही तीन लोग जो है वो यहाँ पर संस्कृत टेक्स्ट को पढ़ सकते हैं। तो आपको क्या समझना है, जब श्रीनिवास ने देखा कि एक शूद्र जो है वो यहाँ पर अगर क्षत्रिय की लाइफस्टाइल प्रैक्टिसेस को, लाइफस्टाइल प्रैक्टिसेस को कॉपी कर लेता है तो वो यहाँ पे शूद्र से क्षत्रिय बन जाता है, वो शूद्र से क्षत्रिय बन जाता है। तो मतलब श्रीनिवास ने बच्चों यही बोला, मतलब यहाँ पर श्रीनिवास ने बोला कि मोबिलिटी जो है वो यहाँ पर पॉसिबल है, मोबिलिटी जो है वो यहाँ पर पॉसिबल है, लेकिन और लेकिन तब जब आप अपर कास्ट के लाइफस्टाइल को प्रैक-, जब आप अपर कास्ट के लाइफस्टाइल को यहाँ पर क्या कर लेते हो, कॉपी कर लेते हो। I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को समझ आ गया। तो ये बोला संस्कृताइजेशन, मतलब जब आप यहाँ पर, अब वो क्या प्रैक्टिसेस हैं, अब देखो जो शूद्र हैं उनकी जो प्रैक्टिसेस हैं वो हमें क्या देखने को मिलती है, मीट ईटिंग, मीट ईटिंग की प्रैक्टिस होती है, अल्कोहल, राइट। तो ये सारी प्रैक्टिस इन्हें बंद करनी होगी। और जो ब्राह्मण जो क्षत्रिय जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, जैसे कि वेजिटे-, वेजिटेरियन फूड, सेक्रेड टेक्स्ट को पढ़ना, अब ये सारी चीजें करनी होंगी और ये चीजें बंद करनी होंगी। तो इन्होंने बोला ये सारी चीजें हैं, नहीं इसके बाद आपको एनसीईआरटी नहीं पढ़नी है। फिर श्रीनिवास ने बच्चों एक कॉन्सेप्ट दिया डोमिनेंट कास्ट का, और डोमिनेंट कास्ट का उन्होंने जो कॉन्सेप्ट दिया है वो ये कॉन्सेप्ट दिया है डोमिनेंट कास्ट का, ये कि अगर हमारे यहाँ पर कोई भी, कोई भी जो कास्ट है उसकी न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ है, उसकी न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ है। अगर उसके पास पॉलिटिकल पावर है, अगर उसके पास पॉलिटिकल पावर है, पॉलिटिकल पावर या न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ है, या उसके पास बहुत ज़्यादा लैंड है, या उसके पास यहाँ पर यहाँ पर आ, हमें नज़र आ रहा है बहुत इकोनॉमिक पावर है, तो वो डोमिनेंट कास्ट बन जाएगा, वो यहाँ पर डोमिनेंट कास्ट बन जाएगा। वो क्यों होगा बच्चों, वो क्यों होगा यहाँ पर डोमिनेंट कास्ट? वो इसलिए होगा डोमिनेंट कास्ट क्योंकि उन लोगों के पास यहाँ पर पावर है। तो अब आपको समझना है कि डोमिनेंट कास्ट कौन है। हाँ, ये बात ध्यान रखना है, न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ का मतलब ज़्यादा लोग हैं, राइट। उस समय पर आपको डीसंस्कृताइजेशन भी जो है वो नजर आता है। डीसंस्कृताइजेशन का मतलब ये है बच्चों कि जब यहां पर आपको नजर आएगा कि छोटी जाति वाले लोग डोमिनेंट कास्ट में हैं, छोटी जाति वाले लोग डोमिनेंट कास्ट में हैं, तो आपको क्या नजर आएगा, छोटी जाति वाले लोग डोमिनेंट कास्ट में हैं, तो यहां पर क्या होने वाला है, यहां पर जो ब्राह्मण्स हैं वो अपने आप को बदल लेंगे शूद्र में। यहां पर ब्राह्मण जो हैं वो यहां पर बदल लेंगे अपने आप को शूद्र में और वो उन लोगों के साथ मिक्स हो जाएंगे। इसको हम बोलते हैं डीसंस्कृताइजेशन, इसको हम बोलते हैं यहाँ पर डीसंस्कृताइजेशन। तो I believe मेरा पॉइंट जो है वो आपको समझ आ गया होगा। And that is why we are seeing these examples, Yadavs of Bihar, Kammas of Andhra Pradesh, Reddys of Andhra Pradesh, Jat of Punjab and Haryana and western Uttar Pradesh, Patidars of Gujarat. ये बात आप लोगों को समझ आ रही है बच्चों या नहीं आ रही है? ये बात आप लोगों को बच्चों समझ आ रही है या नहीं आ रही है? मुझे बिल्कुल भी जो है वो कमेंट सेक्शन में बच्चों का जोश नजर नहीं आ रहा है। बच्चों जोश कहाँ है ये तो बताओ मुझे। आपका पेपर है, पूरा सिलेबस हम Sociology का खत्म कर रहे हैं, राइट। बिल्कुल भी बच्चों के अंदर जोश नजर नहीं आ रहा है। ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में अगर बच्चों हम यहाँ पर बात करें, ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में अगर हम बच्चों बात करें तो ये लोग वो होते हैं, ये लोग वो होते हैं जहां पर इनका ये किसी रिलीजन को फॉलो नहीं करते और इनको हम फॉरेस्ट ड्वेलर भी बोलते हैं, इनको हम फॉरेस्ट ड्वेलर भी यहाँ पर बोलते हैं। ना ये किसी कास्ट को फॉलो करते हैं बच्चों, ना ही ये किसी रिलीजन को फॉलो करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है वो आपको चीज़ें समझनी है कि अगर हम ट्राइबल के बारे में बात करें तो ओवरऑल आपको नज़र आएगा कि यहाँ पर इन लोगों को दो बेसिस पे डिवाइड करा जाता है, एक है परमानेंट ट्रेट्स और एक है यहाँ पर एक्वायर्ड ट्रेट्स।
परमानेंट ट्रेट्स और एक है एक्वायर्ड ट्रेट्स। परमानेंट ट्रेट्स क्या है? परमानेंट ट्रेट्स क्या है कि जो आपके, आपको मिले हैं बर्थ के थ्रू, लैंग्वेज है, ठीक है, या फिर आपका बॉडी है, आपका यहाँ पर फेस स्टाइल है, या आपके यहाँ पर और क्या चीज़ें हैं, यहाँ पर आपको और चीज़ें क्या नज़र आएंगी, अ, जैसे कि आपका इकोलॉजिकल हैबिटेट है, लैंग्वेज है, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक है, ये तो मैंने बता ही दी आपको। एक्वायर्ड ट्रेट्स क्या है, जो आप लाइफस्टाइल प्रैक्टिस जो है ढूंढ लेते हो। अब यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि ओवरऑल जो है बच्चों, यहाँ पर ट्राइब्स को लेकर दो तरीके की, दो तरीके के ग्रुप जो हैं वो यहाँ पर बट जाते हैं। एसिमिलेशन का मतलब यहाँ पर होता है, ट्राइबल और दलित में क्या फर्क है? ट्राइबल और दलित में फर्क बच्चे ये है कि जो ट्राइबल है ना वो कास्ट सिस्टम से बाहर है, ट्राइबल जो है वो कास्ट सिस्टम से बाहर है। दलित जो है, ट्राइबल जो है बच्चे वो है फॉरेस्ट ड्वेलर, वो है फॉरेस्ट इनहेबिटेंट, वो फॉरेस्ट में रहता है। और दलित जो आता है ना बच्चे, वो आता है हिंदू सिस्टम में। ट्राइबल का तो कोई रिलीजन ही नहीं है, ट्राइबल का तो कोई रिलीजन ही नहीं है, लेकिन दलित जो है वो हिंदू फोल्ड पे ही आ जाता है, राइट। अब एसिमिलेशन का मतलब है कुछ लोग जो हैं वो यहाँ पर बात करते हैं कि ट्राइबल्स को हमें मेन स्ट्रीम सोसाइटी के अंदर, ट्राइबल को जो है वो हमें मेन स्ट्रीम सोसाइटी के अंदर जोड़ना है, और कुछ लोग कहते हैं हमें ट्राइबल को आइसोलेट करना है। अगर हम इनको आइसोलेट कर देते हैं तो हम इनके डिस्टिंक्ट कल्चर को प्रोटेक्ट कर पाएंगे, हम इनके कल्चर को डिस्टिंक्ट कर पाएंगे, प्रिजर्व कर पाएंगे। लेकिन जो मेन स्ट्रीम सोसाइटी है, जो मेन स्ट्रीम सोसाइटी है, यहाँ पर जो मेन स्ट्रीम सोसाइटी है आपको नजर आएगा, यहाँ पर आप ट्राइबल जो है वो हिंदू सोसाइटी से मिला दोगे तो ट्राइबल की जो डिस्टिंक्टिवनेस है वो खत्म हो जाएगी, ट्राइबल की जो डिस्टिंक्टिवनेस है वो यहाँ पर खत्म हो जाएगी। एक्वायर्ड ट्रेट्स क्या हैं बच्चों? लाइवलीहुड, एक्सटेंट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, ये जो हमारा वो है एक्वायर्ड ट्रेट्स। और यही पॉइंट जो है वो मैं आपको बता रहा था कि यहाँ पर आ, या तो हमें आइसोलेशनिस्ट पॉलिसी बनानी है या यहाँ पर हमें इंटीग्रेशनिस्ट पॉलिसी बनानी है। नाउ और आप यहाँ पर क्या है, और है हमारा फैमिली और किनशिप। किनशिप क्या है बच्चों? हमारे जो रिलेशन होते हैं उनको हम किनशिप बोलते हैं। अब यहाँ पर ओवरऑल क्या बोला जाता है बच्चों कि जो फैमिली है ओवरऑल उसका स्टेटस जो है वो हमारी सोसाइटी में चेंज हुआ है। हमारी इंडिया में आपको इस समय पर नज़र आएगा कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के प्रोसेस के बाद हमारी जो जॉइंट फैमिली सिस्टम है वो ख़त्म होकर, वो ख़त्म होकर यहाँ पर एक न्यूक्लियर फैमिली में डिवाइड हो गई है। पहले क्या होता था, ये आपको समझना है कि हम ना, आ, कैसे जो है वो जॉइंट फैमिली बनती है। जब तीन जनरेशन बच्चों साथ में रहती है ना तो जॉइंट फैमिली बोली जाती है। जैसे कि आप अपने पेरेंट्स के साथ में रह रहे हो, आप हो, पेरेंट्स हैं, चाइल्ड हो गए, आप अपने पेरेंट्स के चाइल्ड हो, आपके पेरेंट्स हैं, ये हो गई बच्चों न्यूक्लियर फैमिली। अगर आपके पेरेंट्स के भी पेरेंट्स यानी कि आपके ग्रैंड पेरेंट्स जो हैं वो यहाँ पर लिविंग है आप लोगों के साथ में, तो बच्चों ये बन जाती है यहाँ पर जॉइंट फैमिली, जहाँ पर तीन जनरेशन अलग-अलग यहाँ पर रह रही हैं, वो है यहाँ पर जॉइंट फैमिली। अच्छा, यहाँ पर बच्ची पूछ रही है एक कि हमें वीडियो के बाद कैसे पढ़ना है। वीडियो के बाद आपको बच्चों बस वही टॉपिक पढ़ने हैं जो आप, जो हम वीडियो में नहीं पढ़ रहे हैं। ओवरऑल आपका सिलेबस जो है वो यहीं से ही कंप्लीट होगा। कुछ बच्चे सोच रहे हैं कि शायद मेरे कुछ टॉपिक्स यहाँ पे मिसिंग हैं। बच्चों मिसिंग नहीं है, मैंने वो जानबूझ के नहीं डाले क्योंकि एक चीज़ आज ही मैं पूरी करवा दूंगा तो फिर वो होगा ही नहीं, राइट। तो डाइवर्स फॉर्म्स ऑफ फैमिली जो है हमें देखने को मिलता है। अब फैमिलीज में हमें नजर आता है पेट्रियार्कल और मेट्रियार्कल। पेट्रियार्कल और मेट्रियार्कल। मेट्रियार्कल फैमिलीज वो होती हैं जहां पर डिसीजन मेकिंग पावर जो है वो मदर के पास होती हैं, और पेट्रियार्कल फैमिलीज जो हैं वो यहाँ पर वो होती है जहां पर हमारा घर में सारा डिसीजन जो लिया जाता है वो लिया जाता है एल्डेस्ट मेल मेंबर के द्वारा, राइट, एल्डेस्ट मेल मेंबर्स के द्वारा, तो वो होती है पेट्रियार्कल सोसाइटी। नॉर्थ ईस्ट में आपको मेट्रिलीनियल और मेट्रियार्कल सोसाइटी जो है वो नजर आती है। शादी के बाद जब एक ब्राइड और ग्रूम, ब्राइड और ग्रूम जब किसी के घर में जाते हैं, अगर वो अपने घर में जाते हैं तो उसे बोलते हैं न्यू न्यू लोकल। अगर वो अपने फादर के घर में जाते हैं, मतलब ब्राइड कौन है, लड़की, ग्रूम कौन है, दूल्हा। अगर शादी के बाद जो मैरिड कपल है वो ग्रूम के पेरेंट्स के घर पे जाते हैं तो वो हाउस होता है पेट्री लोकल।
मदर ब्राइड के घर पे जाते हैं तो वो होता है मेट्री लोकल, अपने घर में जाते हैं तो वो होता है नियो लोकल। यही चीजें जो हैं वो आपको यहां पर समझनी है। डी संस्कृताइजेशन मीन्स, हाँ बिल्कुल सही बात है, हाँ नहीं नहीं नहीं, मीट खाने के, प्रोटीन के लिए नहीं, एडजस्ट करने के लिए, एडजस्ट करने के लिए, एडजस्ट करने के लिए होता है वो, ठीक है, कि क्योंकि पता है ना डोमिनेंट कास्ट जो है वो मार डालेगी अगर हमें यहाँ पे, तो इसलिए। Market as a social institution पे आ जाते हैं बच्चों। हम मार्केट में जो है वो ओवरऑल कुछ ही चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। इसमें ये वाले टॉपिक बिल्कुल भी इम्पॉर्टेंट नहीं है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है जहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ जजमानी सिस्टम क्या होता है। हाँ एग्जाम्पल था लेकिन एग्जाम्पल सही नहीं था वो, ठीक है। अब एक जजमानी सिस्टम है मार्केट में, मैं बता देता हूँ। जजमानी सिस्टम जो है वो बच्चों ब्रिटिशर से पहले हमारे यहाँ पर चलता था। जजमानी सिस्टम में दो कैटेगरी के लोग हैं, वो यहाँ पे I guess आपकी एनसीईआरटी में दे नहीं रखा। जजमानी सिस्टम में दो तरीके के लोग होते थे, एक होते थे बच्चों यहाँ पर जजमान और एक होते हैं बच्चों कमीन। ये गाली जैसा लगेगा आपको, लेकिन जजमानी सिस्टम में दो कैटेगरी के ही लोग होते थे। जजमान जो हैं वो यहाँ पर इनको माना जाता है बच्चों पेट्रन, जो कि सर्विस रिसीवर होते हैं, और जो कमीन हैं वो होते हैं सर्विस प्रोवाइडर। इनका बहुत फंक्शनल रिलेशनशिप माना गया है, इनका बहुत फंक्शनल रिलेशनशिप जो है वो माना गया है, और क्योंकि इनका फंक्शनल रिलेशनशिप माना गया है, जजमान जो है वो यहाँ पर सर्विस लेते हैं कमीन से, और कमीन जो है वो यहाँ पर सर्विस देते हैं जजमान को। तो और ये यहाँ पर एक अनइक्वल रिलेशन माना जाता है, ये एक अनइक्वल रिलेशन माना जाता है क्योंकि जजमान जो है वो अपर कास्ट होते हैं और जो कमीन होते हैं वो लोअर कास्ट होते हैं। तो इसलिए जजमानी सिस्टम के बेसिस पर ही हमारी पूरी मार्केट जो है वो चलाई करती थी, पूरी मार्केट जो है वो हमारी जजमानी सिस्टम के ऊपर ही चलाई जाती थी, और इसलिए इंडिया जो है वो सेल्फ सफिशिएंट मार्केट जो है वो बोली गई है। इंडिया जो है वो यहाँ पर सेल्फ सफिशिएंट मार्केट कमेटी जो है वो बोली गई है। और इसी मार्केट में काफ़ी इंस्ट्रूमेंट्स का भी यूज़ करा जाता था, जैसे कि एक, एक, अ, यहाँ पर हमारा मार्केट इंस्ट्रूमेंट था हुंडी, जो कि एक, अ, मनी इंस्ट्रूमेंट था क्रेडिट का।
बिल ऑफ एक्सचेंज का मतलब यहाँ पर क्या है, जैसे कि सपोज मैं आपको, मैं पाकिस्तान से भारत आ रहा हूँ सामान बेचने, और मैं जब सामान बेचकर आपको जा रहा हूँ तो आपको यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ, आ, आपको मैंने सामान बेच दिया, अब मैं आपसे क्या मांगूँगा, यहाँ पर मुझे पैसे दे दो, आप, आप पैसे दे दो, तो आ, मैं पैसे नहीं लेके जाऊँगा, मैं हुंडी लेके जाऊँगा। हुंडी क्या है, क्रेडिट नोट है। हुंडी जो है वो क्या है, क्रेडिट नोट है। और उस क्रेडिट नोट में क्या होता है, उस क्रेडिट नोट में क्या होता है बच्चों कि मैंने आपसे इतना सामान, मैंने आपको इतना सामान बेचा है, अब मैं आपसे इतने का सामान बाद में जो है वो खरीद सकता हूं, उसे बोलते हैं यहां पर हुंडी यानी कि क्रेडिट नोट। तो उस समय पे आपको नजर आएगा कुछ कम्युनिटीज जो हैं, जैसे कि चेटियार कम्युनिटी, जैसे आपने बच्चों एक कम्युनिटी का नाम सुना है चिदम्बरम, हमारे पुराने फाइनेंस मिनिस्टर भी थे पी चिदम्बरम, वो चेटियार कम्युनिटी ही है फ्रॉम द तमिलनाडु। अब वो चिदम्बरम में पलट गई है, अब वो चिदम्बरम में पलट गई है, वो है हमारी Chettiar community. And they provide how indigenous trading network were organised and worked. आपको नजर आएगा जो न, नकर कट, सॉरी, नकर रटर जो हमारी यहाँ पर बैंक्स हैं, ये जॉइंट फैमिली फर्म्स थे। और इसी समय पर हमें क्या नजर आया कि जो चेटियार मर्चेंट्स हैं इनकी जो एक्टिविटीज थी वो यहाँ पर मल्टीलेटरल तक थी। मतलब ये कौन सा चैप्टर है, ये है बेटा market chapter, third fourth chapter है हमारा, राइट। यही चीजें जो हैं वो आपको यहाँ पर नजर आएँगी। ओवरऑल आपको जैसे कि मैंने आपको बताया है कास्ट सिस्टम में जो है, कास्ट सिस्टम जो है वो हमारा ऑक्यूपेशन के बहुत ज्यादा लिंक्ड है। तो आपको नजर आएगा there is a close connection between the caste system and the economy in terms of land holding, occupational differentiation. जिसकी जितनी बड़ी कास्ट होगी उसके पास उतना ज्यादा लैंड होगा, उसके पास उतनी इकोनॉमिक पावर होगी, उसके पास उतनी ही यहाँ पर बिजनेस पावर होगी। तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया जो वैश्य कम्युनिटी होती है वो यहाँ पर बनिया यानी कि मर्चेंट, ये मर्चेंट कम्युनिटी है, तो इनकी इकोनॉमिक पावर जो है वो बहुत ज्यादा हाई मानी जाती है। Vaishya status in the process of upward mobility, तो आपको इसमें क्या नजर आएगा कि पूरे इंडिया में, पूरे इंडिया में जितने भी ज्यादा इस समय पे आपको प्रॉस्परस कम्युनिटीज नजर आती हैं, जैसे कि बनिया कम्युनिटी, जैसे कि सिंधी कम्युनिटी, Parsi community, ये सारी की सारी कम्युनिटी जो है बच्चों ये मर्चेंट कम्युनिटीज रही हैं, ये मर्चेंट कम्युनिटीज हैं, राइट। आई बिलीव मेरा पॉइंट जो है वो आप लोगों को समझ आ रहा है, राइट। हाँ, आई नो, आई नो, अरे I know this is a deleted chapter बच्चों, मुझे पता है, बट इसके कुछ कॉन्सेप्ट्स यहाँ पर जो हमारी दूसरी बुक है उससे पूछे जाते हैं। I know this is a deleted chapter, I know this is a deleted chapter. एक यहाँ पर कमोडिटाइजेशन है, कमोडिटाइजेशन, कमोडि-, कमोडिटाइजेशन और कमोडिफिकेशन एक कॉन्सेप्ट माना जाता है बच्चों। ये कमोडिफिकेशन जो है ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जहाँ पर आपको नज़र आएगा कि पहले ऐसा कुछ नहीं होता था लेकिन अब ऐसी चीज़ें होने लगी हैं। अब इसका मतलब क्या है समझो। 2000, ईयर 2000 की बात है, ईयर 2000 की बात है, जब हमें यहाँ पर देखने को मिला, जब हमें यहाँ पर देखने को मिला कि बिस्लेरी वाले जो हैं वो पानी की बोतल बेचने आए थे इंडिया में। तो लोगों ने उस समय पर बिस्लेरी बोतल पर, बिस्लेरी बोतल पर हंसना चालू कर दिया कि यार तुम इंडिया जैसी कंट्री में पानी की बोतल बेचोगे, क्योंकि इंडिया जो है, इंडिया जो है वो तो यहाँ पर माना जाता है कि वो तो इतनी नदियाँ हैं यहाँ पर, गंगा है, यमुना है, ब्रह्मपुत्रा है, सरस्वती नदी है यहाँ पर, और तुम ऐसी जगह पर पानी बेचोगे जहाँ पर, जहाँ पर आपको नज़र आता है कि पानी की बौछार है। तो बिस्लेरी वालों ने उस समय पर कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन उन्होंने अपनी मार्केटिंग के ऊपर इतना पैसा खर्चा कि आज वही बिस्लेरी की बोतल जो लोग हैं वो 20 रुपए लीटर के हिसाब से खरीदते हैं, पंद्रह बीस बीस रुपए लीटर के हिसाब से खरीदते हैं। तो ये कैपिटलिज्म की एक पहचान होती है, जो चीज़ पहले कमोडिटी नहीं थी, जो चीज़ पहले बाजार में बेची नहीं जाती थी, बट अब उसे बेचा जाने लगा है, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं कमोडिफिकेशन या कमोडिटाइजेशन। जो चीज़ पहले मार्केट में बेची नहीं जाती थी अब उसको बेचा जाता है, उसको हम बोलते हैं कमोडिफिकेशन, राइट। तो अब पानी जो है वो बेचा जाता है, पहले जो है वो पानी बेचा नहीं जाता था। तो I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को यहां पर समझ आ गया होगा, राइट। अच्छा ये बताओ, patterns of social inequality and exclusion, patterns of social inequality and exclusion, ये जो चैप्टर है इसको हम ऊपर ऊपर से कर लें या हम इसको हम डिटेल वे में समझें? यस बच्चों, बच्चे वो हम आ, जो है वो वाला, वो वाला कॉन्सेप्ट जो है वो हम कल पढ़ेंगे, ठीक है, डिटेल वे से पढ़ते हैं। अब आपको यहाँ पर समझना क्या है, यहाँ पर बात करी जा रही है <clears throat> यहाँ पर बात करी जा रही है सोशल इनइक्वालिटी और एक्सक्लूजन के बारे में, सोशल एक्सक्लूजन और इनइक्वालिटी के बारे में। अब यहाँ पर ना बच्चों एक आ, एक थिंकर था हमारा, और उस थिंकर ने बोला था हमारी सोसाइटी में जो है वो यहाँ पर दो तरीके की इनइक्वालिटीज होती हैं। एक होती है बच्चों नेचुरल इनइक्वालिटी और एक होती है बच्चों यहाँ पर सोशल इनइक्वालिटी। नेचुरल और सोशल इनइक्वालिटी में क्या फ़र्क है? नेचुरल और सोशल इनइक्वालिटी में यहाँ पर क्या फ़र्क है? नाउ आपको क्या समझना है, नेचुरल और जो जो लोग, जैसे कुछ लोग होते हैं जो जन्म से ही किसी का हाथ नहीं होता, किसी का पैर नहीं होता, या किसी को कम समझ आता है, किसी को ज़्यादा समझाने के बाद जो है वो समझ आता है, वो होती है नेचुरल इनइक्वालिटी। और एक होती है सोशल इनइक्वालिटी, जैसे हमने जो है वो खुद इनइक्वालिटी खुद ही क्रिएट करी है, that is caste. जैसे कि जो कास्ट है ना वो एक सोशल इनइक्वालिटी है जो सोसाइटी ने क्रिएट करी है, जो सोसाइटी ने क्रिएट करी है वो है सोशल इनइक्वालिटी। तो अ पर्सन फ्रॉम, आपको नज़र आएगा कि हमारे यहाँ पर, हमारे यहाँ पर कुछ लोगों के पास ज़्यादा चीज़ें होती हैं फ्रॉम the another person, और उसका रीज़न होता है, उसका रीज़न होता है कि हम लोगों के पास जो चीज़ें हैं वो डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ और डिफरेंट डिफरेंट प्रपोर्शन में है। अब जैसे कि ये जो इंडिविजुअल है, ये हम, ये हमें क्या नज़र आ रहा है कि इसको जो है वो प्रॉब्लम यही रही है कि इसका ग्रुप जो है वो ऐसा रहा जहां पर इसको हमेशा टॉर्चर, मेंटली टॉर्चर करा गया कि तुम ऐसे क्यों हो, राइट। और ये जो इंडिविजुअल है इसको हमेशा से यहाँ पर एक तरीके से ऐसा दिखाया गया कि आप बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, राइट। तो इसका मतलब क्या है यहाँ पर? इसका मतलब यहाँ पर यही है कि हमारी जो सोसाइटी है वो उसी ही अप्रिशिएट करती है जिसके पास कोई ना कोई चीज़ जो है वो ज़्यादा हो। तो अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट आता है थ्री सोशल रिसोर्सेज के बारे में, जो हमारे फ्रेंच सोशोलॉजिस्ट पियरे बुर्दो कहते हैं। पियरे बुर्दो क्या बोलते हैं यहाँ पर? पियरे बुर्दो बोलते हैं कि यहाँ पर तीन तरीके की कैपिटल होती है, इकोनॉमिक कैपिटल, सोशल कैपिटल और यहाँ पर होती है यहाँ पर कल्चरल कैपिटल। इकोनॉमिक कैपिटल का मतलब ये है कि जिनके पास ज़्यादा पैसे हैं, जिनके पास दौलत है, पैसा है, गाड़ी है, वो है इकोनॉमिक कैपिटल। और पियरे बर्दू बोलते हैं कि जिनके पास दौलत है, पैसा है, शोहरत है, उन लोगों के पास कल्चरल कैपिटल भी होती है। कल्चरल कैपिटल का मतलब है यहाँ पर आपके पास हाई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, और जिनके पास हाई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होती है यहाँ पर उन लोगों की सोशल कैपिटल भी होती है। क्योंकि आप अगर हार्वर्ड में या लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में पढ़ोगे तो वहाँ पे कोई मामूली लोग तो आते नहीं हैं पढ़ने, वहाँ पर ज़्यादातर सेलिब्रिटीज़ के बच्चे, पॉलिटिशियंस के बेटे या बहुत रिच बिजनेसमैन फैमिली से लोग जाते हैं, रिच बिजनेसमैन फैमिली से जाते हैं लोग, तो उनका नेटवर्क बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। तो ये लोग जो हैं हमारी सोसाइटी के अंदर, ये लोग जो हैं वो सोसाइटी में ओवरऑल डोमिनेट करते हैं। तो यहाँ से ही आपको नज़र आता है कि जो ये हमारा पैटर्न है कि जिसके पास इकोनॉमिक कैपिटल है, जिसके पास सोशल कैपिटल है, जिसके पास कल्चरल कैपिटल है, वो ही हमारी सोसाइटी में जो है वो डोमिनेट कर रहे हैं। और पियरे बुर्दो इस बात को बोलते हैं पैटर्न ऑफ अनइक्वल एक्सेस। और ये है हमारे यहाँ पर सोशल इनइक्वालिटी, क्योंकि हम ही लोगों ने जो है वो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को स्टार्ट करा है। अब आपको समझना है कि जो ये पैटर्न है हमारी सोसाइटी में, जो डिवीजन माना जाता है ना कि upper class, middle class, lower class, ये क्या है? This is stratification. Stratification क्या है? हमने यहाँ पर सोसाइटी को अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है। हमने जो है वो सोसाइटी को अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है। तो आपको नज़र आएगा जहाँ पर कि जब हमारी सोसाइटी बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल थी तो आपको नज़र आएगा स्ट्रेटिफिकेशन बिल्कुल भी नहीं था। लेकिन जो स्ट्रेटिफिकेशन हमारी सोसाइटी में तब हुआ जब हमारे यहाँ पर मटेरियल एसेट्स बनने लग गए। पहले तो लोग क्या करते थे, पहले लोग हंटर और गैदरर हुआ करते थे, पहले लोग हंटर थे और गैदरर थे। वो क्या करते थे? वो यहाँ पर एक जानवर को मारते थे और उसी को ही खा जाते थे। इस तरीके से हमारी जो सोसाइटी है वो स्टार्ट हुई। लेकिन आज की तारीख में इनइक्वालिटी क्या बढ़ गई है कि उसके पास बीएमडब्ल्यू है, मेरे पास मर्सिडीज है, किसी पे साइकिल है, किसी पे ई रिक्शा है, कोई बीड़ी पी रहा है, कोई सिगरेट पी रहा है, कोई यहाँ पर सिगार पी रहा है। मतलब तंबाकू में भी स्टेटस है, आप देखो, कोई सिगार बड़ा आदमी पिएगा, सिगरेट मिडिल क्लास पिएगा, बीड़ी रिक्शा चलाने वाला पिएगा। अब हर जगह यहाँ पर क्या है, स्ट्रेटिफिकेशन हो रखा है। हमने लोगों को अलग अलग खानों में डाल रखा है, तुम मिडिल क्लास हो, तुम अपर क्लास हो, तुम लोअर क्लास हो। ये हो क्यों रहा है? मटेरियल एसेट्स की वजह से हो रहा है। ये सारी की सारी चीज़ें मटेरियल एसेट्स की वजह से हो रही हैं, राइट। ये सारी की सारी चीज़ें मटेरियल एसेट्स की वजह से हो रही हैं। और जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है इट परसिस्ट ओवर जनरेशन, और आपको नजर आएगा it is linked to the inheritance of the social resources. अब आप ये देखो यहां पर होता क्या है, जैसे कि सपोज आपके जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे, आपके जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे वो सुपर रिच थे, फिर आपके ग्रैंडफादर भी जो हैं वो रिच ही होंगे क्योंकि वो भी सुपर रिच थे। अब आपके फादर जो हैं वो भी रिच होंगे क्योंकि वो भी बहुत बड़े बेटे, बहुत बड़े बाप की औलाद थे। अब जो आप हो वो भी यहां पर रिच ही होगे क्योंकि ये इनहेरिटेंस है, राइट। वो इनहेरिटेंस है। आपको क्या लगता है जो रतन टाटा है, क्या Ratan Tata first generation entrepreneur है? फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर है? Answer is no. Ratan Ratan Tata जो है वो यहां पर थर्ड जनरेशन एंटरप्रेन्योर है। तो यहां पर आपको नजर आएगा कि जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है, जो अमीर था वो अमीर रहता है, जो गरीब था वो गरीब रहता है। रीजन, क्योंकि इनका जो सोशल कल्चरल और इकोनॉमिक कैपिटल है, जो सोशल कल्चरल कैपिटल है वो ही यहाँ पर स्ट्रांग होता है। यही चीज जो है वो आपको समझनी है कि हमारे यहाँ पर स्ट्रेटिफिकेशन जो है इट परसिस्ट ओवर जनरेशन। आपको ये भी पता होता है कि stratification is supported by the patterns of belief. लोगों को ये विश्वास दिलाया जाता है कि तुम जो है, लोगों को जो है वो विश्वास दिलाया जाता है कि तुम इस काम के लिए बने ही नहीं हो, तुम छोटी जाति से हो तो इसलिए तुम छोटा ही काम करो।
राइट। यही चीजें जो हैं वो लोगों को बताई जाती हैं। जैसे कि मैं आपको, आपको मैं एक एग्जांपल देता हूं। अगर किसी ने भी महाभारत देखी है तो महाभारत में कर्ण जो है वो भगवान श्री कृष्ण से यहाँ पर लड़ रहा है कि मैं जो हूँ, क्योंकि मैं छोटी कास्ट से बिलोंग करता हूँ इसलिए मुझे वॉर लड़ने नहीं दिया जा रहा है, इसलिए जो है मुझे वो वॉर लड़ने नहीं दिया जा रहा है, अदरवाइज मुझे वॉर लड़ने दिया जाता अगर मैं क्षत्रिय होता तो। तो लोगों को आगे बढ़ने नहीं दिया जाता क्योंकि हमारे यहाँ पर सोसाइटी में मोबिलिटी नहीं प्रोवाइड करी जाती। I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को समझ आ रहा है। अब प्रेजुडिस क्या है? Prejudice refers to the preconceived opinion or attitude held by members of one group toward another. The word literally means prejudgment. Prejudice का मतलब बच्चों यहां पर क्या है? प्रेजुडिस का मतलब है कि मेरा आपके टुवर्ड पहले से ही एक ओपिनियन क्रिएट हो रखा है, मेरा आपके टुवर्ड पहले से ही कोई ओपिनियन जो है वो क्रिएट हो रखा है, ठीक है, मेरा आपके टुवर्ड। अब ये क्या होगा कि जैसे कि मैं यहां पर क्या करने वाला हूं, अब मैंने आपको देख लिया और मैंने आपको पहचान लिया कि आप किसी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो या जैसे भी हो। अब मैं यहां पर आप लोगों को बोलूं कि यार ये कम्युनिटी के लोग, इस धर्म के लोग ना अच्छे नहीं होते, और मैंने जो है वो ये किस बेसिस पे कहा? अपने पास्ट एक्सपीरियंस के बेस पे। तो लोग क्या करते हैं बच्चों, पास्ट एक्सपीरियंस को वो यूनिवर्सलाइज कर देते हैं। यूनिवर्सलाइज का मतलब यहां पर यह होता है कि आपने एक एक्सपीरियंस करा किसी इंडिविजुअल और आपने बोला सारे के सारे लोग ऐसे ही होते हैं, सारे के सारे लोग जो हैं वो यहां पर ऐसे ही होते हैं, राइट। तो वो पास्ट एक्सपीरियंस जो है वो आपको प्रेजुडिस बना देता है। तो यही चीज़ जो है वो आपको नज़र आ रही है और उसी के बेसिस पे आप प्रेजुडिस जो है वो आपका पॉजिटिव और नेगेटिव जो है वो आपको देखने को मिलेगा। और यही चीज़ें जो हैं वो हमारे स्टीरियोटाइप में भी होती हैं। जैसे कि बचपन से ही जो है, बचपन से ही जो है वो आपको यहाँ पर चीज़ें जो हैं वो बताई जाएंगी that you are a boy and since you are a boy you should not cry. Also आपको बोला जाता होगा कि यहां पर do not cry like a girl, do not cry like a girl. इसका मतलब क्या है कि लड़कियां रोती हैं या लड़कियों की तरह मत रो। ये क्या है बच्चों? ये है स्टीरियोटाइप। ये है स्टीरियोटाइप जहां पर आप लोगों को जेंडर के बेसिस पे यहां पर डिवाइड कर देते हो।
और आपको क्या समझना है, सोशल एक्सक्लूजन के बारे में जब हम बात कर रहे होते हैं बच्चों, सोशल एक्सक्लूजन का मतलब यहाँ पर क्या है? सोशल एक्सक्लूजन का मतलब ये है कि हम सोसाइटी में से कुछ मेंबर्स को कट ऑफ कर देते हैं। और ये अक्सर हमें किस बेसिस पे देखने को मिलता है? ये हमें इकोनॉमिक हायरार्की में देखने को मिलता है, या हमें ये बच्चों सोशल हायरार्की में देखने को मिलता है, या ये हमें सोशल हायरार्की में देखने को मिलता है। जिसके पास पैसे कम है उसको अलाउ नहीं करा जाता, जिसकी कास्ट छोटी है उसको अलाउ नहीं करा जाता। तो सोशल एक्सक्लूजन को अक्सर जो है वो इन सारी चीज़ों से हमें नज़र आता है कि हम जो हैं इन सब चीज़ों को जस्टिफाई करते हैं through the system of caste. अब मैंने कैसे जस्टिफाई कर दिया, ब्राह्मण्स ने कैसे जस्टिफाई करा कि दलित या शूद्र जो हैं वो संस्कृत टेक्स्ट को पढ़ेंगे नहीं? ये भी तो एक सोशल एक्सक्लूजन का, ये भी तो एक सोशल एक्सक्लूजन का ही एग्जाम्पल है कि ये क्या है, एक्सक्लूड कर दिया उन्हें। कैसे एक्सक्लूड कर दिया? उन्होंने सिस्टम बताया कि भैया एक है हमारे पास बुक, और उस बुक में लिखा हुआ है कि तुम जो है वो भगवान के पाँव में से निकले हो और इसी बेसिस पर तुम्हें एक्सक्लूड कर रहे हैं। तो उन्होंने जस्टिफाई भी कर दिया कि मैं नहीं कह रहा हूं कि तुम ब्राह्मण, कि तुम जो है वो बुक नहीं पढ़ सकते, ये सिस्टम कह रहा है। तो ये पूरा का सारा सिस्टम ही जो है वो यहां पर करप्ट है। I believe मेरा पॉइंट जो है वो यहां पर बच्चों आपको समझ आ रहा है। कुछ जगहों पर आपको ये भी नजर आएगा कि जब हमारी सोसाइटी में पहले हाई कास्ट लोग हुआ करते थे, आज की तारीख में वही लोग हाई क्लास हैं। जो पहले बंगाली जमींदार थे वो ही आज की तारीख में बंगाल के रिचेस्ट लोग हैं, क्योंकि उन्हीं के पास सबसे पहले एक्सेस आया वेस्टर्न एजुकेशन का। ठीक है, I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को बच्चों समझ आ रहा है, है ना। और इसी तरीके से जो है वो यहाँ पर हमारे यहाँ पर माइनॉरिटीज़ को जो है वो दबा दिया जाता है। इसी तरीके से हमारे यहाँ पे माइनॉरिटीज़ को जो है वो यहाँ पर बच्चों दबा दिया जाता है।
तो I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को यहाँ पर बच्चों समझ आ रहा है या नहीं आ रहा। अनटचेबल्स की तो यहाँ पर ये सिचुएशंस हैं कि तमिलनाडु और साउथ में तो उनकी ये हालत कर रखी है कि उनको मना कर रखा है कि भाई तुम रात को रात को निकलोगे ही नहीं, रात को तुम निकलोगे ही, मतलब सॉरी दिन में तुम निकलोगे ही नहीं, हमें जो है वो तुम दिन में दिखने नहीं चाहिए, हमें जो है वो तुम यहाँ पर रात को निकलोगे, बस ये चीज़ें जो हैं वो हमें नज़र आ रही। अब यहाँ पर गवर्नमेंट जो है वो क्या यहाँ पर स्टेप्स लेकर आई है? गवर्नमेंट लेकर आई है रिजर्वेशन, रिजर्वेशन या फिर पॉजिटिव अफर्मेशन। तो हमारे एमएलएज हैं, एमपीज हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों को बच्चों समझ आ गई होंगी I believe. But ये भी बोला जाता है कि हमारे यहाँ पर जो स्टेट एक्शन है ना वो इंश्योर नहीं कर सकता, स्टेट एक्शन जो है ना वो यहाँ पर इंश्योर नहीं कर सकता इन सारी चीज़ों को। तो आपको क्या नज़र आएगा बच्चों कि हमें खुद भी जो है वो अपनी आवाज़ उठानी पड़ती है। तो जैसे कि एक दलित पैंथर मूवमेंट था, दलित पैंथर मूवमेंट, ये जो दलित पैंथर मूवमेंट था ये दलितों की आवाज़ उठाने के लिए था। Yes, please ask your question Janaki, please ask your question. और आपको ऐसे बहुत से लोग नजर आएंगे जैसे कि पेरियार, अंबेडकर, ज्योतिबा फूले, इन्होंने कास्ट के अगेंस्ट जो है वो यहां पर फाइट करी है। They have fought against the caste system, और तभी जो है वहां पर ये अपनी डिग्निटी को अचीव कर पाए हैं, राइट। सिमिलरली आपको जो नजर आएगा जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं, जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं बच्चों, वो यहाँ पर सोशली और एजुकेशनली जो है वो बैकवर्ड है, लेकिन अदर बैकवर्ड क्लासेस को डिस्क्रिमिनेट नहीं करा जाता। ये बात हमेशा ध्यान रखना आप। शेड्यूल कास्ट को जो है वो यहाँ पर डिस्क्रिमिनेट करा जाता है सोसाइटी में, लेकिन ओबीसीज को डिस्ट्रीब्यूट वो जो है वो नहीं करा जाता, क्योंकि ये लोग सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड हैं। पर ये लोग आपको नजर आएगा कि यहाँ पर ये लोग इकोनॉमिकली बैकवर्ड नहीं है, ये लोग इकोनॉमिकली बैकवर्ड नहीं है।
साथ ही में आपको नजर आएगा हमारी गवर्नमेंट ने दो कमीशन जो है वो कास्ट के लिए बिठाई हैं। एक है यहाँ पर काका कालेलकर कमीशन और एक है यहाँ पर मंडल कमीशन। और मंडल कमीशन के बाद जो है वो 1991 में एक जजमेंट आया था जिसे हम बोलते हैं इंदिरा साहनी केस। और इस इंदिरा साहनी केस में 27% रिजर्वेशन जो है वो गवर्नमेंट ने ओबीसी को दिया था। गवर्नमेंट ने 27% रिजर्वेशन जो है वो ओबीसी को दिया था मंडल कमीशन की रिपोर्ट पर। और हमारी कंट्री में क्या बोला जाता है कि ओवरऑल हमारी कंट्री में 41% लोग ओबीसी से बिलोंग करते हैं, राइट। ये चीजें I believe बच्चों आप लोगों को यहां पर समझ आ रही है, राइट। तो अब हमारा है बच्चों यहां पे I believe last chapter, Kaka Kalelkar, Kaka Kalelkar commission first commission है जो कास्ट के लिए बनाई गई थी कि कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन हमारी कंट्री में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। यस बच्चों, ये बात समझ आ रही है या नहीं आ रही है? चलें आखिरी चैप्टर पढ़ लें अपना, फिर उसके बाद हमारी ये बुक खत्म हो जाएगी। बच्चों मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए यहाँ पर, आप लोग लाइक नहीं कर रहे हो सेशन, आप लोग लाइक नहीं कर रहे हो, बच्चों को जोड़ नहीं रहे हो सेशन। मंडल कमीशन क्या है बच्चों? ये बीपी मंडल, बीपी मंडल जो है पहले ये बिहार के चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे। इनके, इनके बे-, इनके, इनके, इनको, आ, कमेटी का हेड बनाया गया और इनको बताया गया कि भाई तुम कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन देखो, हमारी कंट्री में कितने लोग जो हैं वो शेड्यूल कास्ट और ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो मंडल कमीशन ने ये बताया कि हमारी कंट्री में 27% के आसपास जो है वो रिजर्वेशन हमारे यहाँ पर देना चाहिए। बाकी के टॉपिक बच्चों हम यहाँ पर थ्री मार्क और सॉरी टू मार्क और फोर मार्क के क्वेश्चंस में करेंगे। अभी जो है वो हमारा ये वाला चैप्टर रह रहा है तो हम इसको भी यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है।
जब भी हम यहाँ पर, जब भी जो है हम यहाँ पर डाइवर्सिटी के बारे में बात कर रहे होते हैं तो यहाँ पर हम अक्सर फोकस करते हैं डिफरेंसेस के बेसिस के ऊपर रादर देन इनइक्वालिटीज। अब आपको पता है कि इंडिया जो है, India is a country of यहाँ पर ग्रेट कल्चरल डाइवर्सिटी। इसको हम बच्चों मेल्टिंग पॉट भी बोलते हैं। मेल्टिंग पॉट का मतलब यहाँ पर ये होता है कि सारे कल्चर एक ही जगह पर जो हैं वो यहाँ पर आ गए, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, ये सब। लेकिन आपको ये भी नज़र आएगा जहाँ पर, जहाँ पर आपको जितनी ज़्यादा कम्युनिटीज़ मिलेंगी, जहाँ पर आपको जितनी ज़्यादा कम्युनिटी मिलेंगी उतना उन लोगों के अंदर डिफरेंसेस आएंगे। और इसलिए अब उन लोगों में जब इतने डिफरेंसेस आएंगे तो उन लोगों के बीच में होगी लड़ाई। हिंदू और मुसलमान के बीच में भी लड़ाई होती है। जो हिंदू है और मुसलमान है उनके बीच में लड़ाई क्यों होती है? क्योंकि उनके बीच में डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा हैं। और उसी की वजह से आपको नज़र आएगा कि जो कल्चरल डिफरेंसेस हैं वो कभी कभार सोशल और इनइक्वालिटी, सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटी की वजह से भी होते हैं। हाँ, दूसरी बुक बच्चे कल ही होगी क्योंकि फिर अभी टाइम नहीं है, क्योंकि उसमें सात से आठ चैप्टर है, राइट। तो ये लास्ट चैप्टर है, इस लास्ट चैप्टर को सबके सब बच्चे कंप्लीट करके ही जाएं। मेरी सबसे रिकमेंडेशन यही है, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं होगा अगर मैं अभी ये बुक स्टार्ट करता हूँ तो, क्योंकि उसमें दिक्कत होगी। अब मैं आपको बता देता हूँ और चीज़, वो यही है कि एक सचर रिपोर्ट आई थी। ये जो सब सचर रिपोर्ट आई थी इसमें ये बोला गया था कि हमारी कंट्री में जो मुस्लिम्स हैं उनकी सिचुएशन दलित से भी ज़्यादा ख़राब है। उनकी जो सिचुएशन है वो दलित से भी ज़्यादा ख़राब है और हमारे यहाँ पर अराउंड 80% मुस्लिम्स जो हैं वो पुअर हैं। तो अब क्या है, जब एक कम्युनिटी 80% पुअर है तो कल्चरल डिफरेंसेस आएंगे या नहीं आएंगे? जब आपको 80% चांस है कि जब आप इस कम्युनिटी से किसी लोग, किसी आदमी को देखोगे या औरत को देखोगे वो पुअर है, तो आप प्रेजुडिस हो जाओगे, आप स्टीरियोटाइप हो जाओगे, राइट। तो आपको क्या नज़र आएगा, अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें भी जो है वो शेयर करी जाती हैं गवर्नमेंट के बीच में। और जब दो कम्युनिटी के बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस आ जाते हैं तो एक फिनोमिना होता है, उसे हम बोलते हैं कम्युनलिज्म। और कम्युनलिज्म में क्या अक्सर हमें देखने को मिलता है बच्चों, कम्युनलिज्म में देखने को मिलता है कि जो एक कम्युनिटी है वो अपने आप को दूसरी कम्युनिटी से ऊपर दिखाती है। एक कम्युनिटी जो है वो अपने आप को दूसरी कम्युनिटी से ऊपर दिखाती है और वो ये दिखाती है कि तुम हमसे इकोनॉमिकली और सोशली छोटे हो।
अगर कोई कम्युनिटी ये मान लेती है तो तो लड़ाई नहीं होगी, लेकिन अगर कोई भी कम्युनिटी जो है वो यहाँ पर इन सब चीज़ों को रेजिस्ट करती है तो लड़ाई होगी, तो लड़ाई होगी, राइट। तो यहाँ पर इसी इसी चीज़ों से आपको नज़र आएगा कि यहाँ पर हमारी कंट्री में ये सारी चीज़ें क्यों होती हैं। वो ये सारी चीज़ें इसलिए होती हैं क्योंकि we are actually fighting on the basis of the identities which we have ascribed to us. अब आप ये देखो, अब आप ये देखो <clears throat> यहाँ पर आपको समझना क्या है कि जब आप आपको पता है कि जो ये कम्युनिटी है ये एक आइडेंटिटी है जो आपको दी गई है। लोग अपनी आइडेंटिटी कैसे लेकर आते हैं? रिलीजन से लेकर आते हैं, लैंग्वेज से लेकर आते हैं, जेंडर से लेकर आते हैं। इन्हीं तरीके से तो आइडेंटिटी अपनी लोग अचीव करते हैं। लेकिन ये जो आइडेंटिटीज हैं आइडेंटिटीज हैं ये प्रीमोर्डियल आइडेंटिटीज हैं। आज की तारीख में इनका रेलेवेंस ख़त्म होता जा रहा है। आज की तारीख में इनका रेलेवेंस जो है वो यहाँ पर ख़त्म होता जा रहा है। तो आपको यहाँ पर समझना क्या है कि हमारे यहाँ पर लोग जो हैं, क्योंकि डाइवर्स है कंट्री, अलग अलग कम्युनिटीज़ के लोग हैं, वो आपस में एक दूसरों के साथ में एकोमोडेट नहीं कर पाते। और सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो ये चैट सेक्शन है। आप चैट सेक्शन में ही देख लो, बच्चे आपस में लड़ भिड़ते हैं, सामने हो तो गला घोट दें एक दूसरे का, क्योंकि वो एक दूसरे के व्यूज़ को टॉलरेट नहीं कर पाते। अगर एक बच्चे ने एक चीज़ को छः बार लिख दिया तो बच्चे इरिटेट हो जाते हैं। वो अगर सामने होता तो उसका कंप्यूटर फोड़ देते अभी के अभी। ये रीज़न है, चैलेंजेस हैं ये डाइवर्सिटी के। तो हमारी कंट्री में भी यही होता है। तो अगर कोई नमाज पढ़ रहा है तो कोई हनुमान चालीसा पढ़ रहा है, कोई हनुमान चालीसा पढ़ रहा है तो कोई गुरबानी पढ़ रहा है। इन सब चीज़ों से कम्युनलिज्म बढ़ रहा है सोसाइटी में, क्योंकि लोग एक दूसरे को एकोमोडेट नहीं कर पाते। लोगों का जो टॉलरेंस लेवल है वो कम हो गया है, टेम्परामेंट जो है वो कम हो गया है। तो इसलिए जो है वो लोगों को अपना टेम्परामेंट जो है वो मेंटल टेम्परामेंट जो है वो यहाँ पर बढ़ाना चाहिए, राइट। अब हम बात कर लेते हैं कम्युनिटीज, नेशन और नेशन स्टेट के बारे में। तो आपको यहाँ पर पूछा जाएगा कि भाई नेशन क्या होता है। देखो बच्चों, नेशन होती है feeling of we-ness. A nation is a feeling of we-ness. जब आपको नजर आए कि हम जो हैं वो एक ही कल्चर को फॉलो करते हैं, एक ही रिलीजन को फॉलो करते हैं, तो आपको यहाँ पर क्या नजर आएगा कि हम सब लोग यहाँ पर एक हैं। आप इंडिया से बाहर चले जाओ, आपको नजर आएगा कि नेशन की क्या फीलिंग होती है। पूरे इंडिया से बाहर चले जाओ, आप अफ्रीका के नाइजीरिया में चले जाओ और नाइजीरिया में सब वहाँ की लैंग्वेज बोलेंगे। अब कोई कोई दुकान पर आप जाते हो और आपको बोलें और पाजी क्या हाल है, तो आपका मन खुश हो जाएगा क्योंकि ये मेरे देश से ही आदमी है। This is the feeling of we-ness. क्या कि हम सब लोग जो हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। लेकिन नाइजीरिया में जाके ही पता चलेगा आपको ये ये इंडिया में रह के पता नहीं चलेगा कि नेशन की इंपॉर्टेंस क्या होती है। जो नेशन, नेशन क्या है? फीलिंग है। नेशन कोई आइडेंटिटी, नेशन जो है वो यहाँ पर कोई गवर्नमेंट नहीं बनाती। नेशन जो है वो एक फीलिंग है कि हम लोग एक हैं, हम लोगों ने एक साथ जो चीज़ें देखी हैं। नेशन जो है वो रिलीजन से बनता है, नेशन जो है वो पास्ट पास्ट हिस्ट्री से बनता है, पास्ट अंडरस्टैंडिंग से बनता है, लैंग्वेज से बनता है, हिस्ट्री से बनता है। लेकिन इंडिया जो है वो नेशन नहीं है, इंडिया जो है वो नेशन स्टेट है। क्यों? क्योंकि वो इंडिपेंडेंस से पहले उनकी जो फीलिंग्स हैं वो एक हो गई थी, तभी तो हमने ब्रिटिशर्स को बाहर निकाल दिया। हम जो हैं पहले नेशन बने, फिर उसके बाद स्टेट बने। कुछ कंट्रीज जो हैं वो पहले स्टेट बनते हैं फिर नेशन बनते हैं। स्टेट का मतलब क्या है कि एक पॉलिटिकल आइडेंटिटी है हमारे वर्ल्ड में, हम सॉवरन सॉवरन हैं हम लोग, राइट, हम सॉवरन हैं। तो यहाँ पर यही चीज़ें जो हैं वो आपको समझ आनी चाहिए कि हमारी कंट्री जो है वो नेशन स्टेट है, क्योंकि पहले इंडिया जो है वो नेशन भी नहीं था। पहले इंडिया इतने सारे रीजन्स में डिवाइडेड था, लेकिन बाद में हम लोगों ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ एक पॉलिसी बनाई और उनको बाहर निकाला, तब हम नेशन बन चुके थे। ब्रिटिशर्स के जाने के बाद हम स्टेट बन गए, तो हम बन गए अब नेशन स्टेट। पहले हमारी सिर्फ कम्युनिटीज थी, अलग अलग बेसिस पर डिवाइडेड थी, उसके बाद हम बने नेशन और नेशन के बाद बने हम नेशन स्टेट। कुछ जगहों पर आपको बच्चों नजर आएगा कि स्टेट नेशन भी होते हैं, कुछ जगह पर आपको नजर आया कि स्टेट नेशन भी होते हैं। अब यहां पर आपको क्या फर्क नजर आएगा एसिमिलेशन और मल्टीकल्चरलिज्म के फर्क में। एसिमिलेशन और मल्टीकल्चरलिज्म के फर्क में क्या है यहां पर? Assimilation is a social process where minority और cultures with the mainstream culture come to reflect the mainstream group. Assimilation का मतलब क्या है कि जो लोगों का नंबर कम है, अब वो लोग बड़े ग्रुप के साथ में सेटल हो गए हैं और वो लोग उन्हीं के ही कल्चर को फॉलो करते हैं, वो है यहाँ पर हमारा एसिमिलेशन। मल्टीकल्चरलिज्म क्या है? यहाँ पर हम सब लोग एक दूसरे के कल्चरल डिफरेंसेस को समझते हैं और रिस्पेक्ट करते हैं, ये है मल्टीकल्चरलिज्म, राइट। लेकिन एसिमिलेशन में आपको डोमिनेंट कल्चर जो है वो नजर आएगा कि भाई हिंदू राष्ट्र है, लेकिन मल्टीकल्चरलिज्म में आपको नजर नहीं आएगा कोई भी डोमिनेंट कल्चर, आपको लगेगा कि सभी लोग एक साथ हैं यहाँ पर। ये चीज आपको बच्चों समझ आएगी। अब इंडिया में अगर हम कल्चरल डाइवर्सिटी के बारे में बात करें तो आपको नजर आएगा हमारी कंट्री के अंदर जो है वो बच्चों यहाँ पर 80% पॉपुलेशन हमारी कंट्री में हिंदू है।
अब 80% पॉपुलेशन हिंदू है, इसका मतलब पता है क्या? बाकी की पॉपुलेशन जैसे कि मुस्लिम जो है वो 11 से 12% है, फिर उसके बाद सिख कम्युनिटी है, फिर बुद्धिस्ट है, फिर जैन है, फिर जोरास्ट्रियनिज्म है, Parsi community, Zoroastrian, Jains, Buddhist, Sikhs, Muslims. तो जितने भी ये कम्युनिटी हैं ये सारी की सारी बच्चों हैं माइनॉरिटी, और माइनॉरिटी को हमेशा नजर आता है डर, उसको हम बोलते हैं इंग्लिश में सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी। उनको हमेशा डर लगता है, डर यही लगता है कि जो 80% लोग हैं वो हमें मार तो नहीं देंगे, वो हमें यहाँ पर मार तो नहीं देंगे, ये यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगों को डर रहता है। राइट, I believe मेरा पॉइंट जो है वो आप लोगों को यहाँ पर समझ आ गया होगा। Then हमारा दूसरा टॉपिक है रीजनलिज्म। रीजनलिज्म का मतलब यहाँ पर यह है बच्चों, जब आप एक रीजन की प्रेफरेंस को ऊपर कर देते हो, जैसे अगर आप लोग, आप लोग यहाँ पर टीवी देख रहे होगे तो आपने खालिस्तान का इशू देखा होगा, वो रीजनलिज्म का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। यहां पर ये लोग क्या कहते हैं, ये लोग अपने रीजन से इतना ज्यादा अटैच हैं, ये लोग अपने रीजन से इतना ज्यादा अटैच्ड हैं कि ये लोग यहां पर क्या कहते हैं, यहां पर ये लोग कहते हैं कि हमें जो है वो यहां पर ये स्टेट बनाना है on the basis of religion. तो it is an example of the regionalism, जहां पर आपको अपना रीजन जो है वो अपने देश से प्यारा लगने लगता है, आपको इंडिया कम पसंद आ रहा है, आपको खालिस्तान ज्यादा पसंद आ रहा है। वो एक एग्जाम्पल है रीजनलिज्म का कि आप अपना कंट्री बनाना चाहते हो on the basis of religion. Similarly जैसे कि एक रीजन बनाना चाहते हैं लोग नागालिम, नागालिम जो है वो रीजन है जो नागास चाहते हैं। अभी आपको पता है there is a state called Nagaland, Nagaland में रहते हैं नागाज। वो कहते हैं कि हमारा जो है वो पुराना देश था, और वो पुराना देश जो कहते हैं वो बांग्लादेश और म्यांमार का भी उसमें से कुछ हिस्सा है, तो वो पूरा का पूरा नागालिम बनाना चाहते हैं अपने कल्चर के बेसिस पे। तो वो लोग अपने रीजन को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं, अपने कंट्री को कम प्रेफरेंस दे रहे हैं। इसको हिंदी में हम बोलते हैं यहाँ पर क्षेत्रवाद। तो आपको अक्सर नजर आएगा बच्चों कि हमारे यहाँ पर माइनॉरिटी, माइनॉरिटी राइट्स और जो नेशन बिल्डिंग है, आपको मैं एक जवाहरलाल नेहरू की बहुत फेमस स्टेटमेंट जो है वो बता देता हूँ। और फेस, फे, फेमस स्टेटमेंट ये वो है कि A country is considered a democracy, a country is considered a democracy where minority are able to exercise their rights, where minority are able to exercise their right. A country is not a democracy where majority are able to exercise their right. यानी कि जब हमारी कंट्री में माइनॉरिटी सेफ फील करना चालू कर देंगे, जब वो लोग सेफ फील करेंगे हमारी कंट्री के अंदर, तब जो है वो यहाँ पर आपको नजर आएगा कि वो लोग हमारी कंट्री में एक डेमोक्रेसी में जी रहे हैं। अदरवाइज हम एक श्रीलंका या म्यांमार की तरह ही एक मेजॉरिटेरियन कंट्री बन जाएंगे, एक मेजॉरिटेरियन कंट्री जो है वो बन जाएंगे। तो यही चीज़ जो है वो आपको नज़र आएगी बच्चों। लेकिन हमारे यहाँ पर कुछ रीजनल वेरिएशंस भी हमें नज़र आते हैं, जैसे हिंदूज जो हैं वो ओवरऑल, ओवरऑल हमारी स्टेट्स में डोमिनेंट हैं, लेकिन कुछ जगहों पर आपको नज़र आएगा मुस्लिम्स भी किसी स्टेट में डोमिनेंट है, जैसे लक्षद्वीप, जैसे जम्मू एंड कश्मीर, जैसे कि हैदराबाद। और तीन स्टेट्स में तो आपको नज़र आएगा क्रिश्चियन मेजॉरिटी में है नॉर्थ ईस्ट के अंदर, जहां पर आपको नज़र आएगा कि, अ, जैसे कि नागालैंड, मिजोरम और मेघालय, यहाँ पर क्रिश्चियन पॉपुलेशन 50% से भी ज़्यादा है, 50% से भी ज़्यादा है। तो I believe मेरा पॉइंट आप लोगों को बच्चों समझ आ रहा है। ये सारी चीज़ें हमारे लिए बहुत से चैलेंजेस जो हैं वो लेकर आती हैं, राइट। तो I believe मेरा पॉइंट बच्चों आप लोगों को यहाँ पर समझ आ रहा है। कम्युनलिज्म क्या है ये मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ। सेक्युलरिज्म क्या है, यहाँ पर जब हम इक्वल रिस्पेक्ट देते हैं ऑल रिलीजन को, हम सारे रिलीजन्स को रिस्पेक्ट देते हैं, equal respect to all religion. जैसे आप पाकिस्तान को देखोगे तो पाकिस्तान ने बोला है कि उनकी कंट्री जो है वो इस्लाम कल्चर फॉलो करती है। ईरान में बोला जाता है कि वो इस्लाम कल्चर फॉलो करते हैं। सऊदी अरेबिया में बोला है कि उनकी गवर्नमेंट इस्लाम कल्चर फॉलो करती है, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट कहती है कि इस कंट्री का कोई रिलीजन नहीं है, क्योंकि इस कंट्री में इतने सारे रिलीजन हैं, अगर हमने एक रिलीजन को भी हाथ पकड़ा तो सारे रिलीजन क्या बोलेंगे कि तुमने हमें क्यों नहीं पकड़ा। तो इंडिया का कोई ऑफिशियल रिलीजन नहीं है, लेकिन ईरान, सऊदी अरेबिया, पाकिस्तान सबके अपने रिलीजन हैं। सब ने यही बोला है कि हमारी कंट्री जो है वो इसी रिलीजन के ऊपर ही चलाई जाती है।
राइट। तो आई बिलीव मेरा पॉइंट जो है वो बच्चों आप लोगों को यहाँ पर समझ आ गया है। बाकी जो भी कॉन्सेप्ट होंगे हमारे वो हम अपनी अगली क्लास में अगली बुक के वन शॉट में कवर करेंगे। एक छोटा सा सेक्शन है स्टेट एंड सिविल सोसाइटी का, इसको एक बार आप खुद रिवाइज करोगे, अगर डाउट होगा तो मैं आप लोगों के साथ में कल जो है वो इसके साथ में पढ़ूँगा। अभी के लिए इसको हम सेशन को यहीं पर ही क्लोज करते हैं। जिन बच्चों ने भी यहाँ पर लाइक नहीं करा है सेशन, मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सेशन को लाइक करके जाएँ और सेशन को अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। अगर आपकी तीन घंटे के अंदर एक बुक कंप्लीट हो रही है तो आई डोंट बिलीव कि ये एक बुरा सेशन था उन बच्चों के लिए जो टाइम सेव करने की कोशिश कर रहे हैं बार बार, right. So thank you everyone. And again मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगा, जो भी बच्चे सीयूईटी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनको ये कोड जो है वो यूज़ करना है Y seven seventy, Y seven seventy, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा अपने सीयूईटी कोर्स को खरीदने पे, right. So thank you very much and please like the session and share the session. बाकी आप लोग कल के सेशंस के बारे में पूछ रहे हो तो कम्युनिटी चैनल जो है वो हमारा यूट्यूब पे कम्युनिटी चेक करते रहना, वहाँ पर आपको अपडेट करते रहेंगे। There is a Telegram channel called Humanities Adda247, there is a Telegram channel called Humanities Adda247, उसको फॉलो कर सकते हो बाकी अपडेट्स के लिए। Thank you very much.